Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको दे रहा है कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और इसी के साथ में एनटीएसई एग्जाम और ओलंपिक एग्जाम की कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट न्यूमेरिकल्स, और ये सब कुछ 100% फ्री कोर्स। अब 100% फ्री कोर्स का मतलब एकदम ऐसा नहीं है कि कंटेंट के साथ किसी तरह की कोई गुंजाइश रखी है, सारा बेस्ट कंटेंट आपको सारी बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा ही यहाँ पे मिल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने वीडियो को। तो जो वीडियो आप लोग वॉच कर रहे हैं ये वीडियो इंपॉर्टेंट है 7th क्लास स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए खासकर, क्योंकि यहाँ पे जो मैं टॉपिक कवर कर रहा हूँ वो है perimeter and area. तो class 7 का आपका जो perimeter and area chapter number 11 है, इसके आप लोग वॉच कर रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब उम्मीद ऐसी करता हूं कि आप लोगों ने कंप्लीट थ्योरी अटेम्प्ट की होगी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर अटेम्प्ट की होगी, और आपने मैंने आप लोगों को 20 क्वेश्चंस करवाए थे इसी टॉपिक से रिलेटेड most important questions में, जहां पे मैंने हाफ मार्क्स, 1 मार्क्स और 2 मार्क्स के कुछ क्वेश्चंस को कवर अप किया था। ये जो वीडियो आप वॉच कर रहे हैं ये मैं कहूंगा 30 क्वेश्चंस और मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं most important questions में ही। और इन 30 क्वेश्चंस में आप लोगों को जो क्वेश्चंस मैं दिखा रहा हूं ये हैं 3 मार्क्स, 4 मार्क्स या 5 मार्क्स के सवाल। मतलब अगर word problems आती हैं, ठीक है, word problems मतलब शब्दों का जब आदान प्रदान किया जाता है, मतलब जब शब्दों के थ्रू किसी चीज को बोला जाता है और आपको वहां से इक्वेशन फॉर्मेशन करनी होती है और उसके बाद फिर आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है, तो इस टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट यही है word problems. मैं ऐसे कहूंगा कि 7th क्लास Maths में यही वो टॉपिक है जहां पे word problems आने के चांसेस 99.9% ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वर्ड प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन आता है तो वो 3 मार्क्स, 4 मार्क्स, 5 मार्क्स, 6 मार्क्स का आराम से आप लोगों को देखने को मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी इस वीडियो को। 30 क्वेश्चंस की वीडियो है, कंप्लीट वॉच करिएगा। पहला सवाल आप लोगों के सामने कुछ ऐसा है, क्या बोल रहा है? A wire is in the shape of a rectangle. एक वायर है जिसका शेप रेक्टेंगल जैसा है। तो एक वायर है वो बेसिकली मैं ऐसा बोलूंगा कि वो रेक्टेंगल शेप की है। किस शेप की है वो? रेक्टेंगल, मतलब वो बेसिकली रेक्टेंगल जैसा उसको बैंड करके रखा हुआ है, ठीक है। अब जब वर्ड रेक्टेंगल बोला जाता है तो क्लियर हो जाना चाहिए कि नीचे जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये आपकी लेंथ है और ये आपकी ब्रेड्थ है, ठीक है। तो a wire is in the shape of a rectangle, its length is 42.7 metre. इसकी जो लेंथ है वो है 42.7 मीटर, ठीक है। एंड ब्रेड्थ इज 21.8 मीटर, और इसकी जो ब्रेड्थ है वो है 21.8 मीटर।
If the same wire is rebent in the shape of a square, इसी बैंड को अगर मैं खोलता हूं, मतलब यही वायर को अगर मैं खोलता हूं और खोल के इसको रेक्टेंगल शेप से कन्वर्ट करता हूं स्क्वायर शेप के अंदर, तो आप देखिएगा कि यहाँ पे जो स्क्वायर शेप बनी है वो इस तरीके से कुछ बोल रहा है। तो मान लीजिए मैंने इसको स्क्वायर शेप में बदल दिया। अब स्क्वायर वो शेप है जहाँ पे चारों साइड्स एक्चुअली इक्वल होती हैं। तो अगर ये ए है तो ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये स्क्वायर है। तो ये कह रहा है if the same wire is rebent in the shape of a square what will be the measure of each side. आपको यही ए बताना है कि इसका मेजरमेंट क्या होगा। And also find which enclosed more area, और ये भी पता करना है कि एरिया रेक्टेंगल का ज्यादा है या एरिया स्क्वायर का ज्यादा है। देखिएगा इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ गिवन, ठीक है, और गिवन में मुझे जो है हम वैसे का वैसे लिख देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं लिख देता हूँ length of length of rectangle, ठीक है, क्योंकि मुझे रेक्टेंगल शेप की लेंथ पता है। तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल मुझे दी है 42.7 मीटर। देन उसके बाद मुझे ब्रेड्थ दी है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि मुझे ब्रेड्थ मिली है, ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल, और ये ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल मुझे दिया है इन लोगों ने 21.8 मीटर, ठीक है। तो इसका मतलब मैं एरिया आसानी से कैलकुलेट कर सकता हूं, तो क्यों ना मैं पहले एरिया ही कैलकुलेट कर लूं। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इस केस में यहां पर ये आ जाएगा लेंथ मल्टीप्लाइड विथ ब्रेथ। तो लेंथ को आपको मल्टीप्लाई करना है ब्रेड्थ के बाद, ब्रेड्थ के साथ। तो यहाँ पे जब लेंथ और ब्रेड्थ मल्टीप्लाई होगी तो ये वैल्यू आ जाएगी 42.7 मल्टीप्लाइड विथ 21.8। इसको आप कहीं पे रफ प्लेस पे मल्टीप्लाई करके आंसर लिखिएगा, ठीक है। तो रफ प्लेस आपकी मतलब सामने ही होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि हमने तो ड्राइंग बनाई है तो मैं उस साइड सॉल्व कर लेता हूँ। 42.7 है तो मैं कहूँगा 427 को कुल मिला के मुझे 218 के साथ मल्टीप्लाई करना है। जो भी आंसर आएगा डेसिमल के बाद दो प्लेसेस होनी चाहिए, क्योंकि डेसिमल के बाद एक प्लेस है, डेसिमल के बाद एक प्लेस है। चलिए सॉल्व करते हैं। 7 इंटू एट इज फिफ्टी सिक्स, तो 6 एंड 5। देन उसके बाद 8 इंटू टू, तो 8 into two is sixteen, sixteen plus four is twenty, twenty one, four into eight is thirty two, thirty four, ठीक है, cross 1 into seven is seven, one into two is two, one into four is four, four, cross two into seven is fourteen, fourteen का 4 कैरी 1, और ये आ जाएगा 5, 2 इंटू फोर इज 8। तो यहाँ पे आप आंसर देखेंगे कि 86 यहाँ आ रहा है, 8 9 10, 10 का 0 कैरी 1, और ये हो जाएगा 8, 8 प्लस 2 10 और 13, 13 का 3 कैरी 1, 93086। तो यहाँ पे जो आपका आंसर आया ये आया 93086 और डेसिमल के बाद 86 मीटर स्क्वायर। ये आपका कुल मिला के एरिया ऑफ रेक्टेंगल आ गया। इसको हम एक बॉक्स में डाल के रख देते हैं क्योंकि ये हमारा जवाब बताएगा जो सेकंड पार्ट इस क्वेश्चन का हमसे पूछा है। सेकंड पार्ट पूछा है किसका एरिया ज्यादा है, ठीक है, तो यहाँ पर हम कहते हैं कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल ये निकल के आया। अब मूव करते हैं जब हम स्क्वायर की बात करेंगे तो स्क्वायर के केस में एरिया ऑफ स्क्वायर भी हमें निकालना है। तो एरिया ऑफ स्क्वायर निकालने के लिए क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि साइड मल्टीप्लाइड विथ साइड होता है, तो डेफिनेटली यही इसका फॉर्मूला भी है, side multiplied with side, that means A when multiplied with A will give you A square, ठीक है। और इन्होंने बोला है कि a wire is in the shape of a rectangle, its length is 42.7 metre and breadth is this, if the same wire is rebent in the shape of a square. यही पूरी वायर को खोला था, इसी वायर से स्क्वायर बनाया है, दैट मींस दोनों का जो perimeter होगा, ठीक है, इन दोनों का जो perimeter होगा वो सेम होगा। तो हमने तो एरिया निकालना ही था, हमने एरिया निकाल लिया है। एरिया ऑफ स्क्वायर होगा ए स्क्वायर, इसमें हम डालेंगे जब हमारे पास, जब हमारे पास साइड आ जाएगी, तो साइड आपके पास आएगी जब आप perimeter कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो आप perimeter कैलकुलेट करिए, तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है देखिएगा। तो जब हम बात करेंगे perimeter ऑफ रेक्टेंगल की, तो ये फॉर्मूला हमारा हो जाएगा two times of length plus breadth, clear है। और two times of length plus breadth का मतलब है इसमें L प्लस बी, L है आपका 42.7, ठीक है, और इसको आप ऐड कर दीजिए 21.8 के साथ, तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी सात प्लस सात चौदह पंद्रह, पंद्रह का पाँच कैरी वन तीन चार, ठीक है, और फिर उसके बाद छः, sixty four point five multiplied with two, ये जो टू बाहर था, तो 64.5 इन दोनों का सम आ रहा है, ठीक है। देखिएगा 4 5 6 और 3 और वहां से एक 4 आया, यस, तो यहाँ पे 64.5 इंटू टेन और 2 इंटू फाइव होता है 10, 10 का 0 carry 1, 2 into four is eight and 9, 2 into six is 12। तो कुल मिला के यहाँ पे हमें मिल रहा है 129 मीटर। ये क्या मिला? ये हमें perimeter ऑफ रेक्टेंगल मिला है और इन्होंने क्लियरली बोला है इसी वायर को खोल के स्क्वायर बनाया गया है। तो मैं बोलूंगा देयरफॉर perimeter ऑफ रेक्टेंगल, तो perimeter of rectangle is equals to perimeter of square, perimeter of square, ठीक है। और perimeter ऑफ स्क्वायर, तो perimeter ऑफ स्क्वायर भी 129 मीटर होगा, तो इसका मतलब 129 metre is equals to perimeter actual में होता है A plus A plus A plus A, मतलब 4 टाइम्स ऑफ ए, क्लियर है। तो 129 डिवाइडेड बाय 4 कर दीजिए, आपको स्क्वायर की एक साइड मिल जाएगी। हम ले लेते हैं एक ब्लैंक शीट और यहाँ पे और समझते हैं आगे क्या हमारी वैल्यू आ रही है। चलिए देखिएगा, यहाँ पे हम कहेंगे कि क्योंकि हमने अभी किया 129 इज इक्वल्स टू 4a, तो 4a की वैल्यू क्योंकि 129 है तो a की वैल्यू हो जाएगी 129 बाय 4।
इसमें कोई डाउट नहीं। और फोर से जब ये 129 कटेगा तो ये हो जाएगा four three times twelve, four two times eight, point one आया इसका रिमाइंडर, तो उसमें जीरो लगा पॉइंट के बाद, तो ten, four two times again eight, फिर फोर फाइव टाइम्स ट्वेंटी। तो यहाँ पे जो एक साइड आएगी स्क्वायर की वो आएगी thirty two point two five. Clear है मीटर, ये एक साइड आई है। perimeter से हमने साइड निकाल ली। अब जब perimeter से साइड निकाल ली, देयरफॉर Area क्या आ जाएगा, तो एरिया ऑफ स्क्वायर आप आराम से कैलकुलेट कर पाएंगे, क्योंकि एरिया ऑफ स्क्वायर अभी आपने पीछे किया था A square, side into side is A square. तो यहाँ पे ये हो जाएगा thirty two point two five multiplied with thirty two point two five, क्योंकि ए की वैल्यू आपने डाल दी यहाँ पर। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आपका आ जाएगा three two two five multiplied with three two two five. Clear? तो five into five is twenty five, five into two is ten, eleven twelve, twelve का two carry one, five into two is ten, eleven, eleven का one carry one, fifteen and sixteen cross two into five is ten, ten का zero carry one, two into two four five, ठीक है। और फिर two into two four and five, two into two is four, two into three is six, double cross, then two into five is ten, ten का zero carry one, two into two four and five, then two into two is four and two into three is six. Again triple cross multiplication कर रहे हैं, three into five is fifteen, fifteen का फाइव कैरी वन, और यहाँ पे ये आएगा दो मिनट, चलिए three into five is fifteen, fifteen का five carry one, three into two is six and seven, three into two is six and three into three is nine. तो finally five two six ten and ten twenty, zero and two carry, तो ten, ten plus three is thirteen, thirteen plus seven is twenty, zero and two carry, twelve thirteen fourteen, तो फोर्टीन फोर्टीन का four carry one, one zero four double zero six two five, ये इसका आंसर आएगा one zero four double zero six two five. अब डेसिमल के बाद होनी चाहिए चार प्लेसेस, तो पॉइंट के बाद दो, पॉइंट के बाद दो, मतलब पॉइंट के बाद चार प्लेसेस, इसका मतलब फाइनली हमारा आंसर आया है वन जीरो फोर जीरो, ठीक है, point zero six two five approximate value है मीटर स्क्वायर में। क्लियर है? और ये आया हमारा एरिया ऑफ स्क्वायर। तो कुल मिला के हमसे यही तो पूछा था, क्या पूछा था हमसे कि सबसे पहला पार्ट ए बताइए, साइड ऑफ द स्क्वायर बताइए, बता दिया। दूसरा पार्ट था क्वेश्चन का कि किसका एरिया ज्यादा है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल ज्यादा है या एरिया ऑफ स्क्वायर ज्यादा है। तो आप देख रहे हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल आ रहा है नाइन थर्टी वन और यहाँ पे ये आ रहा है वन जीरो फोर जीरो। तो कॉमन सी बात है, हम कहेंगे area of square is more, therefore area of square, area of square is more.
डन है। चलिए, तो इस प्रकार का एक बहुत बढ़िया सवाल आप देख रहे हैं। कैलकुलेशंस थे, तीन चार चीजें कैलकुलेट करनी थी, कम से कम मैं कहूंगा पांच से छह मार्क्स का सवाल, पहला ही सवाल इतना प्यारा जो आप लोगों को स्कूल एग्जाम में एकदम देखने को मिल सकता है। तो जल्दी से बोर्ड कॉपी कर लीजिए। मैंने देखिए मैंने क्या करवाया, फिर से एक बार बता देता हूँ। मैंने रेक्टेंगल का शेप बनाया था, स्क्वायर का बनाया, आपको समझाया। देन उसके बाद मैंने perimeter ऑफ रेक्टेंगल को कैलकुलेट, मैंने सबसे पहले एरिया निकाला, गिवन पार्ट लिखा, एरिया कैलकुलेट किया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमने कैलकुलेट किया। उसके बाद हमने एरिया ऑफ स्क्वायर निकाला। अब एरिया ऑफ स्क्वायर में क्योंकि हमें साइड नहीं पता था, हमने सवाल पढ़ के दोबारा देखा कि perimeter इक्वल है, तो perimeter इक्वल है इसलिए हमने ये लिखा perimeter of rectangle is equal to perimeter of square. Perimeter of rectangle हमने ये कैलकुलेट किया था 129 मीटर, ठीक है। इस वैल्यू को यहाँ पे डाला, ठीक है, इस इक्वेशन में, तो यहाँ से हमें साइड पता चल गई। साइड पता चल गई तो हमारा क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया, तीन मार्क्स तो यहाँ मिल गए। फिर उसके बाद दो मार्क्स मिलेंगे इस कैलकुलेशन के, तो मैं कहूंगा पांच से छह मार्क्स का एकदम सवाल ये बन सकता है। एरिया ऑफ स्क्वायर को कैलकुलेट किया और हाफ मार्क्स का आपको आंसर लिखने का मिलता है, ठीक है, मार्क्स। तो area of square is more, और एरिया ऑफ स्क्वायर देखिए मीटर स्क्वायर में और साइड आपकी आएगी मीटर में, यूनिट लिखना मत भूलना, क्लियर है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। सेकंड क्वेश्चन देखिएगा। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो सेकंड क्वेश्चन कह रहा है the perimeter of a rectangle is 170 centimetre. आपको एक रेक्टेंगल दिया है और उसके perimeter की बात हो रही है, मतलब लेंथ और ब्रेथ आपको पता है। जब perimeter की बात हो रही है तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल पता होना चाहिए। Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का एक्चुअल फॉर्मूला होता है टू लेंथ प्लस ब्रेथ। और ये कैसे बनता है perimeter? जब आप चारों साइड को ऐड करते हो, L plus B plus L plus B। Rectangle वो शेप है जिसमें अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं। कई बच्चे एंड टाइम पे यही भूल जाते हैं, ठीक है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल मत भूलना प्लीज, ठीक है, और perimeter ऑफ रेक्टेंगल भी मत भूलना। तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लिख दिया। The perimeter of a rectangle is 170 centimetre if the breadth of the rectangle is 45 centimetre. अगर रेक्टेंगल की ब्रेथ 45 सेंटीमीटर है तो आप बताइए इसकी लेंथ क्या होगी और इस रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा। तो तीन से चार मार्क्स का सवाल ये बन सकता है। चलिए देखिएगा, यहाँ पे हमें जो गिवन है प्रॉपर तरीके से आप गिवन लिखिएगा। तो यहाँ पे हमें गिवन क्या है, यहाँ पे हमें गिवन है perimeter. तो देखिएगा perimeter ऑफ रेक्टेंगल, तो perimeter of rectangle is equals to, ये क्या है, perimeter ऑफ रेक्टेंगल है 170 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर है उसके बाद ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल, तो ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल, और ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल हमें पता है कितनी है, 45 सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसे ही हमें फाइंड क्या करना है वो लिखिएगा, तो हमें पता करना है length, to find length of rectangle. तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल हमें एक चीज पता करनी है और उसके बाद हमें एरिया भी निकालना है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ये दो चीजें हमें कैलकुलेट करनी है। चलिए देखिएगा, फर्स्ट पार्ट सबसे पहले लेंथ, फिर हम उसके बाद सेकंड पार्ट पे आएंगे। तो लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल अगर मुझे कैलकुलेट करनी है तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल हमें पता है, देखना फॉर्मूला हमें पता है, ये फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखा है, ठीक है। और इसी फॉर्मूले में जब मैं वैल्यूज को सब्सटीट्यूट कर दूंगा तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल है 170, that means 170 is equals to 2 times of length हमें नहीं पता प्लस ब्रेथ, ब्रेथ हमें पता है 45 होती है। ये 2 इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन में, ये 2 170 के नीचे आएगा तो 170 divided by 2 is equals to L plus 45, clear है। और 2 8 टाइम्स 16, तो 2 8 टाइम्स 16, अगेन 2 5 टाइम्स 10, तो 45 is equals to L plus 45। ये 45 इधर जाएगा तो 85 में से माइनस हो जाएगा और ये आपको वैल्यू देगा लेंथ की। तो फाइनली लेंथ क्या आएगी, 5 में से 5 गया, 8 में से 4 गया 4, तो मतलब 40। तो यहाँ पे कुल मिला के जो लेंथ आई है, therefore length of rectangle, therefore length of rectangle is equals to 40 metre. कितना आ रहा है, 40 मीटर, 40 सेंटीमीटर या मीटर, सारी कहानी सेंटीमीटर में चल रही है तो हमारा भी आंसर सेंटीमीटर में आएगा ना कि मीटर में। चलिए, तो 40 सेंटीमीटर ये लेंथ आ गई। Now area of rectangle, area of rectangle ये हमारी होती है लेंथ मल्टीप्लाइड विद ब्रेथ, ठीक है। तो लेंथ हमें कितनी दी है, लेंथ दी है 40 और ब्रेथ कितनी दी है, तो ब्रेथ हमें दी हुई है 45। तो इसका मतलब 40 से जब 45 मल्टीप्लाई होगा तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर में हमारी वैल्यू आएगी, ठीक है, एरिया। तो 4 into five is 20, 0, 2 carry, 4 into 4 is 16, 17, 18 और ये आ जाएगा 1800 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आ गया area of the rectangle. Simple question number 2 भी आपने यहाँ पे कर दिया खत्म। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। A door of length 1.32 meter and the breadth 0.75 meter is on a wall. एक, एक दीवार है, ठीक है, एक वॉल है, मैं ऐसा बोलता हूँ कि वॉल है। वॉल का शेप अभी मुझे नहीं पता, वॉल रेक्टेंगल है या स्क्वायर है क्या है, और उससे अभी मुझे मतलब भी नहीं है। पहला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है वो हमें पता होना चाहिए। तो ये कह रहा है एक वॉल है, इस वॉल के ऊपर डोर लगा हुआ है, ठीक है, और इस डोर की जो लेंथ और ब्रेड्थ है, तो लेंथ और ब्रेड्थ है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा लेंथ हमें ज़्यादा दी है, ठीक है, तो लेंथ हमें ज़्यादा दी है और ब्रेड्थ हमें कम दी है।
तो यहाँ पे जो लेंथ है डोर की वो है 1.32 मीटर और जो ब्रेथ हमें दी है वो दी है 0.75 मीटर। ठीक है, the length of the wall is 6.5 metre और जो टोटल लेंथ है वॉल की वो हमें दी है 6.5 मीटर। ठीक है, ये बोल रहा है and the breadth is 4.2 metre और इसकी जो ब्रेथ है ये 4.2 मीटर है। तो जो डायमेंशंस दिए हैं इससे हमें क्लियर हो रहा है कि लेंथ और ब्रेथ क्योंकि हमें दिया है इसका मतलब ये रेक्टेंगल है। तो ब्रेथ हमें कितनी दी है, ब्रेथ हमें दी है 4.2 मीटर क्योंकि दोनों डिफरेंट दिए हैं। तो इससे समझ आ रहा है जो वॉल है वो एक रेक्टेंगल है, वॉल के ऊपर अगेन एक डोर लगा है वो भी एक रेक्टेंगल है। ठीक है, find the cost of white washing the wall if the rate of white washing the wall is rupees twenty per square metre. ये बोल रहा है मैंने एक पुताई वाले को अपने घर में बुलाया, पुताई वाले ने कहा कि दीवार को पुताई करने का मैं कितना चार्ज लूंगा, तो दीवार को पुताई करने का जो उसका चार्ज था वो था ट्वेंटी रुपीज पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो cost of, cost of white wash, ये जो कॉस्ट है ये मुझे दिया है रुपीज ट्वेंटी पर मीटर स्क्वायर, ये हमें बोला है पर मीटर स्क्वायर। मीटर स्क्वायर सुनते ही हम ये समझ गए कि उस बंदे ने जिसने भी कॉस्ट दी है उसने एरिया के हिसाब से कॉस्ट दी है। तो एरिया एक मीटर स्क्वायर को पुताई करने का वो बीस रुपए ले रहा है, इसका मतलब वॉल कितना एरिया है, मतलब मुझे शेडेड पोर्शन का एरिया निकालना है, मुझे डोर का एरिया नहीं निकालना, क्योंकि डोर तो दरवाजा है, दरवाजे के ऊपर वो पुताई नहीं करेगा, पुताई होगी सिर्फ वॉल के ऊपर। क्लियरली क्वेश्चन में हर जगह ये लिखा है, तो बस सिंपल है। चलिए देखिएगा, तो मैं क्या करूंगा, मैं तो सबसे पहले तो वॉल का एरिया निकालूंगा, कंप्लीट वॉल का एरिया निकालूंगा। ठीक है, तो हम एक काम करते हैं, हमें लेंथ ऑफ वॉल दी है, पहले उसको लिख लेते हैं। तो लेंथ ऑफ वॉल हमें कितनी दी है, लेंथ ऑफ वॉल हमें दी है 6.5 मीटर और हमें ब्रेड्थ दी है, तो हमें ब्रेड्थ दी है ब्रेड्थ ऑफ वॉल, और ये हमें बोल रहा है कितना है 4.2 मीटर। ठीक है, देयरफॉर एरिया ऑफ वॉल, पूरे वॉल का एरिया अगर मैं देखूं तो वो क्या होगा, वो होगा 6.5 इंटू 4.2। तो 6.5 में से आप मतलब लेंथ इंटू ब्रेथ, तो ये हो जाएगा 6.5 मल्टीप्लाइड विथ 4.2 मीटर स्क्वायर। क्लियर है ये चीज? ठीक है, इसको देखिएगा, जब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 6.5 मल्टीप्लाइड विथ 4.2, 2 इंटू फाइव इज टेन, टेन का zero carry one, two into six is twelve and thirteen, cross Then four into five is twenty, zero and two carry, four into six is twenty four, twenty five, twenty six, तो ये आ जाएगा थर्टी सेवन टू, तो टू सेवन थ्री ज़ीरो, ये वैल्यू आएगी two seven point three zero metre square. ये आपका निकला है टोटल एरिया वॉल का, लेकिन प्रॉब्लम ये है इसी वॉल के ऊपर एक डोर भी लगा है, तो आप सबसे पहले एरिया ऑफ डोर भी कैलकुलेट करिए, क्योंकि एक्चुअल वॉल जिसके ऊपर व्हाइट वॉश होना है वो कितना एरिया है, वो आप टोटल एरिया निकाल के जब डोर का एरिया माइनस करेंगे तो एक्चुअली आपको दीवार का एरिया मिल जाएगा। क्लियर है ये चीज? चलिए तो रफ वर्क मैंने हटा दिया। यहाँ पे देखना ये एरिया ऑफ वॉल था, ठीक है। अब यहाँ पे लेंथ ऑफ डोर आपको दी है, तो लेंथ ऑफ डोर मुझे कितना दिया है, लेंथ ऑफ डोर में ये कह रहा है 1.32 मीटर, और ब्रेथ ऑफ डोर भी मुझे दी है, तो ब्रेथ ऑफ डोर, और ब्रेथ ऑफ डोर में ये मुझसे बोल रहा है 0.75 मीटर। इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मुझे एरिया ऑफ डोर मिल जाएगा। तो एरिया ऑफ डोर और डोर का एरिया कितना है, तो ये है 1.32 मल्टीप्लाइड विथ 0.75 मीटर स्क्वायर, ये एरिया आएगा मीटर स्क्वायर में। तो चलो इसको भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 132 को आपको मल्टीप्लाई करना है 75 से, तो 5 इंटू टू इज टेन, टेन का 0 कैरी 1, 15 16, 16 का 6 carry 1, cross 7 into two is 14, 14 का 4 कैरी 1, 7 into three is 21, 22, 2 and 2 carry, 7 into 1 is 7, 8 और 9, तो ये आ जाएगा 0 0, और फिर यहाँ पे 7 8 9 एंड 9, तो ये 9900, मतलब डेसिमल कितने डिजिट्स के बाद आएगा, तो डेसिमल यहाँ पे आएगा 4 डिजिट के बाद, मतलब ये आ जाएगा 0.99 मीटर स्क्वायर। एरिया ऑफ वॉल आएगा 0.99 मीटर स्क्वायर, यहाँ लिख देता हूं मैं 0.99 मीटर स्क्वायर। एक काम करते हैं, इस रफ वर्क को हटा देते हैं, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं एरिया ऑफ डोर आपका आ गया, area of door is 0.99 metre square. Now remaining area of wall, remaining area यहाँ शेडेड एरिया जो आपको दिख रहा है, तो जिसके ऊपर व्हाइट वॉश होना है, ठीक है, यहाँ हम ऐसा लिख देते हैं now area to be white washed, area to be white washed, जिस, जिस एरिया को हमें व्हाइट वॉश करना है वो एरिया है आपका area of wall minus area of door. ये भी आपको लिखना पड़ेगा, area of wall minus area of door.
चलिए एरिया ऑफ वॉल कितना निकल के आया था, तो एरिया ऑफ वॉल मेरा निकला था 27.30, 27.30 माइनस 0.99, तो 0.99, और ये आपका रिमेनिंग एरिया आ जाएगा। तो रिमेनिंग एरिया जिसको जो एरिया वाइट वॉश होना है वो वाला एरिया, तो 27.30, 27.30 में से 0.99 को जब मैं माइनस करूंगा तो 10 में से 9 गए 1, 12 में से 9 गए तो ये आएगा 3 पॉइंट और ये आएगा 6 और 2, 26.31, 26.31 मीटर स्क्वायर। ठीक है, इतना एरिया वाइट वॉश होना है। इसको वाइट वॉश करने का टोटल कॉस्ट क्या होगा? Find the cost of white washing the wall. ठीक है, तो इसको वाइट वॉश करने का खर्चा, तो cost of white washing, white washing is equals to 20 multiplied with एक मीटर स्क्वायर का अगर 20 रुपए खर्चा है तो 26.31 का कितना, मल्टीप्लाइड विद 20 कर दो, तो इसको मल्टीप्लाई करने पे ये आ जाएगा 20 मल्टीप्लाइड विद 2631 अपॉन 100, ये जीरो से ये जीरो कटा, ठीक है, और फिर इसके बाद 2 से ये मल्टीप्लाई कर दो सामने, तो 2 1 टाइम्स 2, 2 3 टाइम्स 6, 2 6 टाइम्स 12, 12 का 2 कैरी 1 5, 5 2 6 2 अपॉन 10, ये खर्चा आएगा 526.2 रुपीस। कितना आया? 526.20 रुपीस। ठीक है, पॉइंट ट्वेंटी पैसा बोल सकते हैं, तो पॉइंट ट्वेंटी पैसा भी 526 रुपीज एंड 20 पैसा। ठीक है, इतना चार्ज करेगा, ये टोटल कॉस्ट निकल के आया फाइनली वॉल को व्हाइट वॉश करने का। तो टोटल कॉस्ट आपने यहाँ निकाल दिया है, कर लें बोर्ड क्लियर। क्या किया है एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ हम लोगों ने क्या किया है, ये आपको दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 हम कर रहे थे ना, अ डोर ऑफ लेंथ दिस, तो आपके पास एक वॉल थी, वॉल के ऊपर एक डोर लगा हुआ था, आपने पहले पूरे वॉल का एरिया निकाला, वॉल का एरिया निकालने के लिए आपने 6.5 को 4.2 से मल्टीप्लाई किया, तो ये आपने 6.5 को 4.2 से मल्टीप्लाई किया, पूरे वॉल का एरिया आया, उस एरिया में से आपने डोर के एरिया को माइनस कर दिया और डोर की लेंथ और ब्रेथ आपको ये गिवन थी, ये डोर है जिसकी लेंथ और ब्रेथ आपको गिवन थी, तो आपने 1.32 को 0.75 से मल्टीप्लाई किया, एरिया ऑफ डोर निकल आया। इसका मतलब जिस एरिया को आपको व्हाइट वॉश करना था तो टोटल एरिया में से आपने एरिया ऑफ डोर को हटा दिया, तो आपके पास वो एरिया आया है जिसके ऊपर व्हाइट वॉश होना है, कॉस्ट निकालना है। ठीक है, तो जितना एरिया व्हाइट वॉश होना है उसको 20 रुपीज से मल्टीप्लाई कर दो, तो आंसर आएगा 526 रुपीज एंड 20 पैसा।
क्लियर? बोर्ड कर लेते हैं यहाँ पे क्लियर, और फिर इधर भी हम बोर्ड कर देते हैं क्लियर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है इसको देखिएगा, सिंपल सा सवाल है। ये क्या कह रहा है, the area of a square plot is 256 square metre. अब देखो एक स्क्वायर प्लॉट तुम्हें दिया हुआ है, तो ये हम बनाए थे एक स्क्वायर प्लॉट। देखो स्क्वायर क्या, जिसके चारों साइड इक्वल है, तो ये स्क्वायर है और स्क्वायर मतलब चारों साइड इक्वल, तो ए ए ए। अब देखो इसका एरिया तुम्हें नोन है, तो एरिया ऑफ अ स्क्वायर आपको नोन है, एरिया ऑफ स्क्वायर प्लॉट। और जो वर्ड दिए हैं ना बस उतना ही गिवन में तो लिखकर जरूर आना कि जो दिया है, है ना उसको आप देख के तो गिवन लिख ही सकते हैं। तो area of a square plot ये होता है आपका side multiplied with side, side side से मल्टीप्लाई होगा, और जब साइड साइड से मल्टीप्लाई होगा तो कुल मिला के एरिया ऑफ स्क्वायर प्लॉट ये आपको दिया हुआ है 256, तो 256 मीटर स्क्वायर, क्योंकि ये आपको गिवन है तो मैं ऐसा बोलूंगा ए स्क्वायर की value A into A is 256 metre square given है। Find the length of the wire that can go 4 times around the boundary. अब आप वायर की लेंथ बताइए, ठीक है, जो कि इसकी बाउंड्री पे फेंसिंग करने के काम आएगी, और उस वायर को मुझे 4 बार लपेटना है। तो one round of wire, one round of wire is equals to perimeter of plot. ऐसा मैं बोल सकता हूं कि भाई प्लॉट का perimeter क्या है, सम ऑफ ऑल साइड्स। अगर मैं वायर को यहां से बांधना चालू करता हूं तो एक राउंड बांध के वापस इसी जगह पे आना मतलब फोर ए घूमूंगा मैं, A plus A plus A plus A, तो फोर टाइम्स ऑफ ए, तो one round of wire is equals to four times of side. ये चीज क्लियर है। अब देखो मुझे अगर साइड पता होती तो मुझे perimeter पता चल जाता, तो perimeter ऑफ प्लॉट मुझे पता चल जाता, और perimeter अगर पता चल जाता एक राउंड ऑफ वायर मुझे पता चल जाती कि वायर की लेंथ क्या है। अब हमें यहाँ साइड नहीं पता, तो साइड नहीं पता, मैं एक काम ये कर सकता हूँ कि ये लिखने से पहले क्यों ना मैं साइड कैलकुलेट कर लूँ। दो कोई सेम वैल्यूज जो आपस में मल्टीप्लाई होके 256 दे दें, ठीक है, तो ऐसी वो दो वैल्यूज क्या है ये हमें बताना है कुल मिला के। तो ये दो वैल्यूज क्या है सेम देखिएगा, अगर मैं 16 को 16 से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये आ जाएगा 96 क्रॉस 1 into six is 6, 1 into 1 is 1, तो ये आएगा आपका 256। तो 16 को जब 16 से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो 256 आएगा। इसका मतलब 16 16 से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ही तो 256 बन रहा है। तो मैं कहूँगा ए की जो वैल्यू है वो 16 आएगी, ए की वैल्यू यहाँ पे 16 आएगी, 16 मीटर आएगी।
और मीटर मीटर से मल्टीप्लाई होगा तो ही मीटर स्क्वायर होगा। तो कुल मिला के यहाँ पे साइड ऑफ द स्क्वायर आपने कैलकुलेट कर लिया। Side of the square calculate करने के बाद मैं वन राउंड ऑफ वायर मतलब perimeter कैलकुलेट करूंगा। तो perimeter of plot, perimeter of plot is equals to, ठीक है, one round of wire, one round of wire, wire का एक पूरा राउंड कंप्लीट होगा। तो perimeter ऑफ प्लॉट है आपका यहाँ पर कितना, फोर टाइम्स ऑफ साइड, और फोर टाइम्स ऑफ साइड का मतलब साइड है सिक्सटीन, तो फोर मल्टीप्लाइड विद सिक्सटीन कर दीजिए, तो four into six is twenty four, two carry sixty four, तो सिक्सटी फोर मीटर जो है ये वन राउंड ऑफ वायर की लेंथ आई। वन राउंड ऑफ वायर में जो लेंथ आएगी वो आपके सामने, ठीक है। अब ऐसे फोर राउंड्स लगने वाले हैं, कितने राउंड्स लगने वाले हैं, फोर राउंड्स। तो therefore four rounds of wire is equals to four times of perimeter of wire, perimeter of plot बोल लो। तो जो भी प्लॉट की टोटल लेंथ आ रही है आउटर बाउंड्रीज की, उसकी चार गुना कर देंगे आप, तो वो टोटल लेंथ आ रही है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को फोर से मल्टीप्लाई कर दो, तो फोर मल्टीप्लाइड विद सिक्सटी फोर, ये आ जाएगा four into four is sixteen, sixteen का six carry one, four into six is twenty four and twenty five, तो टू फिफ्टी सिक्स मीटर यही आपको एरिया दिया था और यही इसकी फोर राउंड की लेंथ आएगी, ठीक है। तो टू फिफ्टी सिक्स मीटर जो है ये फोर राउंड्स ऑफ वायर अगर आपको उस प्लॉट के अराउंड टाइट करनी है, four rounds of wire to be, to be used for fencing, used for fencing, मैं ऐसा बोल देता हूं, ठीक है। तो इसकी लेंथ कितनी आई है, वो आई है टू फिफ्टी सिक्स मीटर। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, कई बच्चे यहाँ पे घूम जाते हैं कि सर एरिया भी टू फिफ्टी सिक्स दिया है और लेंथ भी टू फिफ्टी सिक्स आ रही है, एकदम आ सकती है। देखो टू फिफ्टी सिक्स से आपने एक साइड की लेंथ निकाली और एक साइड की लेंथ के बाद आपने जब उसमें फोर मल्टीप्लाई किया तो आपने perimeter निकाला, perimeter जो निकाला इसको फोर टाइम्स करेंगे क्योंकि फोर राउंड लगने हैं टोटल, तो वो भी आंसर टू फिफ्टी सिक्स ही फाइनली आएगा। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, बोर्ड कर लेते हैं यहाँ क्लियर। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है one side of a parallelogram is twenty centimetre. ये पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम की जो एक साइड है, ठीक है, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर की है, तो मैं ऐसा ले लेता हूँ ये ट्वेंटी सेंटीमीटर का वन साइड हो गया। एंड द करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड, और इस साइड के करस्पॉन्ड में जो ऑल्टीट्यूड है, अब करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड मतलब ऑल्टीट्यूड का मतलब यहाँ से जो परपेंडिकुलर लेंथ है, दोनों दोनों साइड्स के बीच की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, इस साइड के करस्पॉन्डिंग ये इसका ऑल्टीट्यूड होगा, जो बेसिकली यहाँ पे 90 डिग्री का फॉर्मेशन कर रहा होगा। तो ये कह रहा है 20 सेंटीमीटर का जो करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड है वो 15 सेंटीमीटर है, 15 सेंटीमीटर का है, ठीक है। Find the area of a parallelogram, ये बहुत आसान है। तो देखिएगा दो मार्क्स का क्वेश्चन, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। अच्छा, ये बच्चे क्यों छोड़ के आ जाते हैं ये क्वेश्चन? क्योंकि भाई यहाँ पे सर वर्ड करस्पॉन्डिंग का मतलब क्या है हमें नहीं समझ आया। करस्पॉन्डिंग का मतलब है, देखो जब भी पैरेललोग्राम की बात करेंगे तो पैरेललोग्राम के जब भी एरिया की बात करेंगे तो उसके फॉर्मूले में दो चीजें आती हैं, एक आता है बेस, एक आता है altitude. Base multiplied with altitude, मतलब बेस के करस्पॉन्डिंग में ऑल्टीट्यूड है, ऑल्टीट्यूड के करस्पॉन्डिंग में बेस है। तो जब बेस उन्होंने कोई साइड पैरेललोग्राम की बोली और इसके करस्पॉन्डिंग का ऑल्टीट्यूड बात की गई, तो वो इस बेस पे जो 90 डिग्री बनाएगा वो ऑल्टीट्यूड। कई बच्चे क्या कहेंगे कि भाई सर हम यही लेंगे क्या बेस, अगर हम कुछ और बेस नहीं मान सकते थे, यहाँ इस पैरेललोग्राम की कुछ और साइड नहीं मान सकते थे? एकदम मान सकते थे। देखना, अगर आप इस, इस साइड को, इस साइड को 20 सेंटीमीटर ले लेते, ठीक है, मान लीजिए ये मेरा 20 सेंटीमीटर की साइड होती, जैसा बोला है one side of a parallelogram is 20 centimetre, तो इस साइड का जो करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड है वो यहाँ पे 90 डिग्री का फॉर्मेशन करता। कुल मिला के आपको ये चीज समझ आनी चाहिए, ठीक है। तो 90 डिग्री, अब ये जो तुम्हें ऑल्टीट्यूड दिया ये 15, तो टोटल एरिया जो आएगा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम वो आ जाएगा base multiplied with height, height मतलब ऑल्टीट्यूड। तो बेस आप 20 को ले लेंगे, ऑल्टीट्यूड जो दिया हुआ है 15 उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आपका आ जाएगा 300 और 300 centimetre square area of this parallelogram. बस खत्म। अब सिर्फ दो मार्क्स में इतना आसान क्वेश्चन एकदम आता है। इससे पहले आपको गिवन और वो सब कुछ लिखना पड़ता है, अगर गिवन नहीं लिखा तो टीचर यहाँ पे मार्क्स काट देंगी। देखो गिवन में क्या दिया है, तो एक प्रॉपर तरीके से लिख लेते हैं। One side of parallelogram, one side of parallelogram is equals to 20 centimetre, ठीक है, and the corresponding altitude, and the altitude, and the altitude of parallelogram, parallelogram is equals to, ये आपको दिया है 15 सेंटीमीटर। आपको पता करना है to find area, to find the area of parallelogram, तो ये आ जाएगा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम।
और ये एरिया कितना आएगा, तो एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम हमें पता है बेस मल्टीप्लाइड विथ ऑल्टीट्यूड। पूरा फॉर्मूला लिख कर आना, शॉर्ट फॉर्म में कुछ मत लिख कर आना, क्लियर है। तो बेस से जब ऑल्टीट्यूड मल्टीप्लाई होगा वो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होगा। बेस है आपकी 20, 20 मल्टीप्लाई हो रही है 15 के साथ, तो जैसे ही 15 के साथ 2 मल्टीप्लाई होगा ये 30 वैल्यू आएगी, और एक जीरो था तो 300 सेंटीमीटर स्क्वायर ये आपका एरिया आ जाएगा। यही आंसर है बस। और एक ड्राइंग जू बना के आना, तो ये ऑल्टीट्यूड है और मतलब ये, ये आपका पैरेललोग्राम है, और पैरेललोग्राम का नाम दे देना A B C D. A B वाली जो साइड है ये आपकी 20 सेंटीमीटर है और इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड ये है। इसको एक्सपेंड कर देंगे तो यहाँ पे ये 90 डिग्री बनाएगा, और ये जो है ऑल्टीट्यूड मतलब सी से लेके एम तक का जो पॉइंट है तो सी एम इसका ऑल्टीट्यूड हो जाएगा जो कि 15 सेंटीमीटर है। ये आपको बोला है 2 मार्क्स में, ये आपको तब टीचर 2 मार्क्स देंगी। क्लियर है? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है area of a parallelogram is 450 centimetre square. एक पैरेललोग्राम है जिसका एरिया तुम्हें नोन है, तो ये आपकी बेस होगी, मैं ऐसा बोल देता हूं ए बी सी डी, ये पैरेललोग्राम, ये बेस और ये ऑल्टीट्यूड जब आपस में मल्टीप्लाई किया होगा, ठीक है, तो सी एम एक ऑल्टीट्यूड है, यहां लिख देता हूं। तो आपको एरिया ऑफ पैरेललोग्राम नोन है, ठीक है, आपको गिवन क्या है, area of parallelogram A B C D, नाम भी लिख देता हूं। ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जिसका एरिया आपको दिया है 450 centimetre square and its altitude is 20 centimetre. Altitude आपको दिया है, altitude of parallelogram, altitude of parallelogram that is, that is altitude क्या है, सी एम है, तो that is C M is equals to ये दिया हमें 20 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the length of the corresponding side of the parallelogram. आप बताइए कोई भी एक साइड इस पैरेललोग्राम की, ठीक है, तो ऑल्टीट्यूड का करस्पॉन्डिंग होगा ए बी, ठीक है, तो ऑल्टीट्यूड का करस्पॉन्डिंग होगा A B, A B side आप बताइए पैरेललोग्राम की। तो टू फाइंड आपको पता क्या करना है, आपको साइड पता करनी है, side of parallelogram, side of parallelogram which corresponds to the altitude, corresponding to altitude, corresponding to altitude.
चलिए देखिएगा, तो यहाँ पे सेम फॉर्मूला, एरिया हमें नोन है, तो as we know area of parallelogram is equals to area of parallelogram is equals to base multiplied with altitude, base altitude के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो जब बेस ऑल्टीट्यूड के साथ मल्टीप्लाई होगा तो बेस हमें नहीं पता, बेस हम यहाँ पे ए बी को लिख देते हैं, ये मल्टीप्लाई होगा ऑल्टीट्यूड के साथ मतलब सी एम के साथ, ठीक है। और एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ऑलरेडी आपको दिया है 450, तो यहाँ पे ये आ जाएगा 450 डिवाइडेड विथ सी एम इसके नीचे आ जाएगा और सी एम की वैल्यू है 20, तो ये 20 इसके नीचे आ गया, ये आपको बेस दे देगा, ए बी दे देगा। तो फाइनली ए बी की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी A B is equals to 0 से 0 कटा और इस 2 से ये 45 कटा, 2 2 टाइम्स 4, 2 2 टाइम्स 4.5, 22.5 मीटर, ठीक है। क्या है, मीटर है सेंटीमीटर, सेंटीमीटर है, तो 22.5 सेंटीमीटर ये करस्पॉन्डिंग बेस आ जाएगी। क्लियर है? इतना आसान क्वेश्चन था, मैं कहूंगा 2 मार्क्स में डेफिनेटली आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 6 भी हो गया, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखिएगा। One side of a parallelogram is 30 centimetre. वो कह रहा है पैरेललोग्राम की एक साइड जो है ये 30 सेंटीमीटर की है। तो ठीक है, मैं पैरेललोग्राम का नाम दे देता हूं ए बी सी डी और ए बी को मैं 30 सेंटीमीटर मान लेता हूं। And the corresponding altitude is 18 centimetre, और इसका जो करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड है इसको हम सी एम बोल देते हैं, ये आपको दिया हुआ है 18 सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये 18 सेंटीमीटर का है। Find the length of the adjacent side of the parallelogram. तो find the length of the adjacent side of the parallelogram if the height of the altitude to the adjacent side is 20 centimetre. अच्छा, ये ऐसा बोल रहा है कि ये हाइट है 18 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले तो इस पैरेललोग्राम का एरिया निकालो। देखो एरिया ऑफ, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, या एक काम करिए प्रॉपर तरीके से अगर मैं इसको अटेम्प्ट करूं, क्योंकि 3 मार्क्स का क्वेश्चन है ये, तो यहाँ पे हम बोलेंगे हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है A B is equals to, या ऐसा पहले बोल दीजिए A B C D is a parallelogram, A B C D is a parallelogram, A B C D एक पैरेललोग्राम है जिसके अंदर ए बी आपको दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर और इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड सी एम दिया हुआ है आपको, ये आपको दिया हुआ है 18 सेंटीमीटर, ठीक है। Also given, also आपको एक ऑल्टीट्यूड और दिया है, अगर आप ध्यान से देखें तो वो ऑल्टीट्यूड क्या दिया है, हम यहाँ पे बोल देते हैं वो ऑल्टीट्यूड हमें दिया होगा जो 90 डिग्री का फॉर्मेशन करेगा ना, तो ये इस तरीके से आप एक ऑल्टीट्यूड ले लीजिए, बी एन ले लेते हैं, ठीक है। तो आपको एक तो बी एन की वैल्यू दी है, also B N is equals to, यहाँ पे बी एन दिया है 20 सेंटीमीटर का, क्योंकि क्लियरली बोला है find the length of the adjacent side of the parallelogram. अगर आपको ए बी पता है तो आप बी सी बताइए या आप डी ए बताइए, तो वो कह रहे हैं आप डी ए बताइए। अगर आपके पास हाइट ऑफ द ऑल्टीट्यूड है जो एडजेसेंट साइड का है तो डी ए, ठीक है, इसका अगर मैं ऑल्टीट्यूड देखूं तो यहाँ पर इसका ऑल्टीट्यूड अगर डी ए निकालना है तो डी ए के लिए जो ऑल्टीट्यूड होगा वो देखिएगा वो क्या होगा। तो डी ए, तो डी ए का जो ऑल्टीट्यूड होगा वो आपका, मैं ऐसा बोल देता हूँ क्योंकि यहाँ से लाइन आएगी ये टेढ़ी हो जाएगी, तो ये वाली लाइन हम ले लेते हैं, ये आपका पॉइंट होगा एन। तो आप डी एन निकालिए, कुल मिला के वो ये बोल रहा है कि बी एन नहीं, आपको डी एन दिया हुआ है। तो अगर आपको डी एन दिया है ट्वेंटी सेंटीमीटर तो आप बताइए डी ए की वैल्यू क्या होगी। टू फाइंड डी ए, तो आपको ये डी ए निकालना है। अब इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो देखिए हम सबसे पहले एरिया निकाल लेते हैं, एबीसीडी का एरिया क्या है। तो एरिया ऑफ एबीसीडी यहाँ पे लिख लेते हैं पैरेललोग्राम एबीसीडी। चलिए इसके बाद तो इसका एरिया निकालने के लिए हमें फॉर्मूला पता है सिंपल सा कि भाई बेस को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए ऑल्टीट्यूड के साथ। अब आपका बेस क्या लिया है आपने यहाँ पे, तो जिसका बेस और जिसके करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड दी है, तो अगर हम इन दोनों दिए हुए डाटा को लेते हैं थर्टी इंटू एटीन करते हैं तो यहाँ पे कुल मिला के हमारे पास एरिया निकल आएगा इसी, इसी पैरेललोग्राम का एबीसीडी का। तो हम क्या करेंगे थर्टी इंटू एटीन, तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपका थ्री इंटू एट इज ट्वेंटी फोर, टू पर कैरी फिफ्टी फोर, पाँच सौ चालीस और पाँच सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर ये एरिया आ गया। मुझे ये पता चल गया है कि जिस पैरेललोग्राम को मैं सॉल्व कर रहा था उस पैरेललोग्राम का एरिया जो है वो 540 सेंटीमीटर स्क्वायर है, जो कि चेंज नहीं होगा, ये फिक्स है। अब अगर मैं इसकी करस्पॉन्डिंग साइड लेता हूं, मतलब कोई एडजेसेंट साइड लेता हूं, करस्पॉन्डिंग नहीं, मैं अब कोई एडजेसेंट लेता हूं, तो वर्ड एडजेसेंट का मतलब आपको यहां समझना है। वर्ड एडजेसेंट का मतलब है जस्ट बगल वाला, लगा हुआ, ठीक है। तो आपने पहले ए बी को 30 लिया था, अब आप डी ए को बेस मान लीजिए। अगर ये बेस है और इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड अगर डी एन है, तो देयरफॉर हम ऐसा बोलेंगे कि area of area of parallelogram is equals to, base में ले लेता हूं डी ए को, D A multiplied with D N, तो ये डी एन हो जाएगा। और डी ए आपको यहाँ पे कितना दिया हुआ है, तो डी ए आपको यहाँ पे नहीं दिया, डी ए ही तो आपको फाइंड करना है, तो डी ए फाइंड करना है और डी एन की वैल्यू आपको दी हुई है, तो डी एन की वैल्यू आपको यहाँ पे दी हुई है, वो आपको दी है 20, और ऑलरेडी एरिया ऑफ पैरेललोग्राम आपने यहाँ नीचे क्योंकि निकाल लिया है तो आप यहाँ पे लिखेंगे 540। सिंपल सा है। और यहाँ पे ये डी ए आपका फाइनली निकल के क्या आएगा, ये आएगा 540 डिवाइडेड बाय 20, 0 से 0 यहाँ गया, 2 से ये 54 कट गया, तो फाइनली मेरी डी ए की वैल्यू आ गई और ये आएगी 2 into two is four, two into seven is fourteen, तो D A is twenty seven, twenty seven centimetre. कुल मिला के हमें यही तो निकालना था कि जो एडजेसेंट साइड है, पैरेललोग्राम में एक साइड दी है, उसकी जो एडजेसेंट साइड है उसका मेजरमेंट बताइए। तो मैंने एडजेसेंट साइड का मेजरमेंट निकाल लिया। इतना आसान है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 7 भी पूरे कंप्लीट तरीके से हमने कर लिया है सॉल्व। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, बोर्ड क्लियर करके देखिए। क्वेश्चन नंबर 8 भी बहुत आसान सा है। यहाँ पे ये बोल रहा है find the area of a triangle whose base is 40 centimeter and corresponding altitude is 8 centimeter. तो यहाँ पे अब ट्रायंगल बोला है, ठीक है, उसका एरिया पता करना है ट्रायंगल का, जिसके आपको बेस नोन है और करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड नोन है। तो देखिएगा इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ये भी बहुत आसान है। यहाँ पे पहले तो ड्राइंग बनाते हैं। ये हमने एक ट्रायंगल बना दिया और ट्रायंगल का बेस जो नीचे है, ठीक है। अब इस ट्रायंगल को मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी, और इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड, मतलब यहाँ से इस बेस से जो करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड होगा वो 90 डिग्री बनाएगा, मतलब परपेंडिकुलर हाइट। क्लियर है? तो अब इसमें हमें करना क्या है, तो देखो बेस भी हमें नोन है, हमें ऑल्टीट्यूड भी नोन है। तो किसी भी ट्रायंगल का अगर मुझे एरिया निकालना है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल यहाँ पे हम लिखेंगे area of triangle is equals to half multiplied with its base multiplied with its altitude, ठीक है। ऑल्टीट्यूड मतलब वही हाइट, ठीक है, और यही एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है। चलिए, तो यहाँ पे हाफ को मल्टीप्लाई कर दीजिए बेस के साथ, और बेस आपको कितना दिया था, तो बेस हमें दिया है 40, और ऑल्टीट्यूड हमें कितना दिया है, तो करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड हमें दिया है 8, ठीक है। अब यहाँ पे 2 से ये 8 कटा 4 टाइम्स, और 4 इंटू फोर होता है 16, तो ये हो जाएगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। इतना आसान है, 2 मार्क्स का सवाल एकदम। आपको मैं कहूँगा ये वैरायटी या पैरेललोग्राम या ट्रायंगल का एरिया ये आपको फाइंड करने के लिए बोल सकते हैं। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 8 हमने सॉल्व किया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। Find the area of a right triangle. ये कह रहा है एक राइट ट्रायंगल का एरिया बताइए।
ठीक है, राइट ट्रायंगल मतलब कोई भी एक एंगल 90 डिग्री होता है। तो देखो मैंने 90 डिग्री का एंगल बना दिया। Find the area of a right triangle in which two sides containing the right angle, ऐसी दो साइड जिनके बीच में राइट एंगल बन रहा है उनकी आपको मेजरमेंट दिया है 160 सेंटीमीटर एंड 75 सेंटीमीटर। ठीक है, अब इस ट्रायंगल का एरिया सेम फॉर्मूला जो अभी हमने यूज किया, area is equals to half multiplied with base multiplied with its altitude. Clear है? अब आप देखेंगे हाफ को मैं मल्टीप्लाई करूंगा बेस के साथ, बेस है आपका 75 और ऑल्टीट्यूड है 160। 160 आराम से 2 से कट रहा है, 2 8 टाइम 16 एंड 0 80 आएगा। तो यहाँ पे फाइनली हमारा आंसर आएगा 75 मल्टीप्लाइड विथ 80। ठीक है, तो 5 into eight is 40, 0 और 4 carry, 8 into 7 is 56, 56 plus 4 is 60। ठीक है, तो, अ, 5 इंटू 8 है ना, तो ठीक है हमारा, है ना, प्लस 4 इज 60, तो ये आ जाएगा 675 इंटू एट करने पे, और ये एक ज़ीरो और था तो ये आ गया 6000 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? बस सिंपल सा क्वेश्चन, 2 मार्क्स में या 3 मार्क्स में इस तरह की वर्ड प्रॉब्लम आ सकती है। आपको क्या है, आपको प्रॉपर तरीके से गिवन और ड्राइंग बना के आना है। गिवन में क्या था आपको, गिवन में आपको बेस थी, ठीक है, बेस को हमने यहाँ पे मान लिया था, ट्रायंगल का अगर मैं नाम दूंगा ए बी सी, तो बेस हमने मान ली थी बी सी को, और बी सी जो था ये हमने 75 सेंटीमीटर लिया था। ठीक है, ऑल्टीट्यूड भी हमें दिया हुआ था, तो ऑल्टीट्यूड हमें दिया था ए बी, और ए बी की वैल्यू हमने यहाँ पे ली है 160 सेंटीमीटर। क्लियर है? आप इसको भी 160 ले सकते थे, इसको 75 ले सकते थे, कोई इशू नहीं है। बस उन्होंने बोला ये दो साइड जिनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है वो दोनों मेजरमेंट आपको दिए हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हमारा सॉल्व हो गया। मूव करते हैं next question, question number tenth क्या कह रहा है, calculate the area of the shaded region in the given figure. इस फिगर के अंदर जो शेडेड रीजन है इसका एरिया बताइए। तो शेडेड रीजन का एरिया बताना है। देखो कुल मिला के मेरे पास ए बी सी डी एक रेक्टेंगल दिया है। मैं रेक्टेंगल क्यों बोल पा रहा हूँ, द रीजन इज बीइंग जो बी सी है ये 50 सेंटीमीटर है और जो डी सी है ये 30 सेंटीमीटर है। लेंथ और ब्रेथ दोनों डिफरेंट है, साइड्स दोनों डिफरेंट है, तो ये एक रेक्टेंगल है। मैं कहूंगा कि area of, area of rectangle, ठीक है, और उस रेक्टेंगल का नाम हम दे देते हैं, और वो रेक्टेंगल है आपका ए बी सी डी। तो ए बी सी डी ये जो रेक्टेंगल है इसका एरिया हो जाएगा लेंथ मल्टीप्लाइड विथ ब्रेथ, और लेंथ आपको दी है 50 और ब्रेथ आपको दी है 30। तो ये टोटल एरिया आया हमारा 15 और दो जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर।
चलिए, ये एरिया ऑफ रेक्टेंगल आ गया। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल में आप देखिए यहाँ पे आपको 90 डिग्री बोला है, ठीक है। अगर ये 90 डिग्री बोला है तो ये भी 90 डिग्री है, ऐसा हम मान के चलेंगे। Area of this right triangle and area of this right triangle, ठीक है, ये कितना होगा? तो देखो टोटल 50 सेंटीमीटर में अगर एफ ई डॉटेड लाइन को मैं सेंटर पॉइंट मान लूं तो मेरे पास ए डी जो है वो हाफ पार्ट में डिवाइड हो गया और 50 का हाफ होता है 25 सेंटीमीटर। तो ए एफ की जो वैल्यू है वो 25 सेंटीमीटर है, ये 30 सेंटीमीटर है। तो एरिया ऑफ द ट्रायंगल हम यहाँ पे लिखेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हम ऐसे भी डायरेक्ट निकाल सकते थे, वैसे कोई इशू नहीं था कि हम इन दोनों को निकाल के सिर्फ ऐड कर देते हैं, ठीक है। या हम एक काम कर सकते हैं, क्योंकि हमें ये 30 दिया हुआ है एफ ई, हमें ये हम रहने देते हैं कि ये हमें 90 डिग्री पता है। एक काम करो, हम ऐसा मान के चलते हैं कि हमें ये पता ही नहीं है 90 डिग्री है, ठीक है। एक ट्रायंगल दिया बट दूसरे में 90 डिग्री मेंशन नहीं किया। बट ये अगर आप बीच वाला ट्रायंगल देखेंगे, इन ट्रायंगल एफ बी सी आपको बेस नोन है बी सी और आपको एफ ई नोन है जो कि 30 सेंटीमीटर दिया है। तो यहाँ पे मैं एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला लगाता हूँ। Area of triangle F B C is equals to half multiplied with base is 50 and altitude is 30। तो इस 2 से ये 30 कटा तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपका 15, ठीक है, और 15 मल्टीप्लाइड विथ 50 तो 5 इंटू 5 इज 25, 2 ऊपर कैरी, 5 1 टाइम्स 5 6 और 7, तो ये आ जाएगा 750 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? तो area of triangle F B C ये आपका आ गया 750 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आप क्या करेंगे, टोटल रेक्टेंगल में से अगर आप ये वाला एरिया हटा दें तो जो इन लोगों ने एरिया पूछा है वो निकल के आ जाएगा directly. Therefore area of shaded region, area of shaded region, ठीक है, तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन हम निकालेंगे जब हम 1500 में से एरिया ऑफ रेक्टेंगल में से हम माइनस करेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल को 750 को, तो ये हमारा आ जाएगा अगेन 750। क्लियर है? तो देखो 0 में से 0 गया, 10 में से 5 गया 5, और ये 5 हो गया 4, 14 में से 7 गए बचे 7, तो 750 सेंटीमीटर स्क्वायर ये फाइनली हमारा एरिया आ गया है शेडेड रीजन का, मतलब इसका ये जो मैंने डॉटेड मार्क किए हैं ये आपका शेडेड रीजन इन लोगों ने दिया था। इसी तरीके से आप क्वेश्चन नंबर टेंथ को सॉल्व करेंगे जो हमने कर लिया। क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा, the perimeter of a right triangle is 30 centimetre. एक राइट ट्रायंगल है जिसका perimeter आपको नोन है, तो मैं बोल देता हूं ये राइट ट्रायंगल का नाम है ए बी सी और इधर 90 डिग्री का एंगल है इसलिए ये राइट ट्रायंगल है। अब perimeter बोला है तो मुझे गिवन क्या है, सबसे पहले तो मैं वो लिख लेता हूं। मुझे गिवन है एक राइट ट्रायंगल, तो राइट ट्रायंगल मुझे गिवन है, राइट ट्रायंगल ए बी सी मुझे गिवन है, एंगल बी जो है ये 90 डिग्री है, ठीक है। उसके आगे क्या बोला है, the perimeter of the right triangle, मुझे perimeter गिवन है, तो perimeter कितना गिवन है, perimeter of triangle A B C ये मुझे गिवन है और ये मुझे इन्होंने दिया है 30 सेंटीमीटर। तो perimeter का मतलब है सम ऑफ ऑल साइड्स, मतलब A B plus B C plus C A, तो ये आपको दिया है A B plus B C plus C A, इसकी वैल्यू दी है 30, ठीक है। तीन साइड का सम 30 आपको दिया हुआ है। If its hypotenuse is 13 centimetre, hypotenuse हम स्लैंट हाइट को बोलते हैं, ये अगर 13 सेंटीमीटर है, ठीक है, एंड बेस इज 5 सेंटीमीटर, अगर बेस आपका 5 सेंटीमीटर है तो यहाँ पे देखिएगा ऑल्सो गिवन, ऑल्सो गिवन मुझे और क्या दिया है, मुझे बेस नोन है, तो बेस बीसी मुझे नोन है जो कि 5 सेंटीमीटर की है, और मुझे हाइपोटेन्यूज नोन है, तो हाइपोटेन्यूज जो कि एसी है ये मुझे नोन है 13 सेंटीमीटर। क्लियर है। Find the area of the triangle, आप ट्राइंगल का एरिया बताइए क्या होगा। तो इस ट्राइंगल का एरिया हमें बताना है, इसका मतलब हमें ए बी नोन करना है, तो टू फाइंड हमें पता क्या करना है, हमें पता करना है area of triangle, area of triangle A B C. अब आप समझना, क्योंकि मुझे ये कंडीशन गिवन है, ठीक है, इस कंडीशन को अगर मैं यूज करता हूँ, इन वैल्यूज को अगर यहाँ डालता हूँ तो मेरे पास ए बी की वैल्यू आ जाएगी। बहुत आसान है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा बी सी 5 दिया था, सी ए 13 दिया था, तो 5 प्लस 13, तो ये आ जाएगा आपका therefore A B plus A B side को जब मैं प्लस करूंगा 5 के साथ और इसको प्लस करूंगा 13 के साथ, तो ये टोटल वैल्यू 30 आनी चाहिए। 5 प्लस 13 होता है 18, तो A B plus 18 is equals to 30, और ए बी की वैल्यू, ए बी की वैल्यू हो जाएगी 30 माइनस 18, और 10 में से 8 गए तो ये 2, और यहाँ पर 2 में से 1 गया तो 1, 12 सेंटीमीटर ये हमारा ए बी आ गया। जब ए बी 12 सेंटीमीटर आ गया, दैट मीन्स हमें परपेंडिकुलर पता चल गया, तो ये परपेंडिकुलर था या ऑल्टीट्यूड बोल लीजिए, तो ये परपेंडिकुलर था, ये बेस है। Therefore area is equals to, therefore area of triangle ABC is equals to half multiplied with base BC multiplied with altitude AB, और ये वैल्यू हमारी निकल के आएगी 1 by two multiplied with BC। BC हमारा है 5 और AB हमारी वैल्यू कितनी है, तो AB है हमारा जो हमने निकाला ये 12, और 2 से ये 12 गया 6 टाइम्स, तो 5 इंटू सिक्स इज 30 सेंटीमीटर।
ठीक है, ये क्या आया, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। हमेशा एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर, यूनिट में हमेशा स्क्वायर जरूर लगाना। तो यही था हमारा area, find the area of the triangle, ये हमने फाइंड कर लिया। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में क्या बोल रहा है, इसको करते हैं board clear. Question number twelfth कह रहा है in the given figure ABCD is a rectangle. इस दिए हुए फिगर में एबीसीडी एक रेक्टेंगल है जिसकी साइड 24 सेंटीमीटर एंड 7 सेंटीमीटर है। Find the area of the triangle ABD and triangle BDC. ठीक है, तो आपको एबीसी ट्राइंगल, ये वाले ट्राइंगल का एरिया निकालना है। ठीक है, ए बी नहीं ए बी डी बोला है, ए बी डी, तो ये ना पता करते हुए हमें निकालना है ए बी डी, ये ट्राइंगल का एरिया निकालना है। ठीक है, and triangle B D C, and triangle B D C मतलब नीचे वाला भी निकालना है, तो ये डॉटेड कर देता हूं मैं। तो इन दोनों ट्राइंगल्स का एरिया हमें निकालना है। ठीक है, अब इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो दिए हुए फिगर ए बी सी डी में एक रेक्टेंगल है, इज अ रेक्टेंगल, तो ये रेक्टेंगल है, तो एक काम कर सकते हैं, इस रेक्टेंगल का टोटल एरिया निकाल लेते हैं। या हम एक काम करते हैं, क्योंकि रेक्टेंगल बोला है तो यहाँ पे 90 डिग्री का फॉर्मेशन होगा, तो 90 डिग्री का फॉर्मेशन मतलब इन दो में, तो ट्रायंगल ए बी डी क्योंकि राइट ट्रायंगल है, as given, as given, as given triangle A B D is right triangle at, at angle A. Angle A पे ये राइट ट्रायंगल बन रहा है और राइट ट्रायंगल का एरिया आपको पता है कैसे निकालते हैं। Therefore area of triangle A B D is equals to half multiplied with base. Base में ए डी को ले लेता हूं और परपेंडिकुलर में ए बी को ले लेता हूं, कोई इश्यू नहीं है। ठीक है, चलिए, तो ये हो जाएगा हाफ मल्टीप्लाइड विथ ए डी मतलब 24 मल्टीप्लाइड विथ ए बी, ए बी का मतलब 7। अब 2 से ये 24 कट रहा है 12 टाइम्स, तो ये आ जाएगा आपका 12, और 12 इंटू सेवन कितना होता है, तो ये होता है आपका 84। क्लियर है? तो यहाँ पे ये आ जाएगा इस ट्राइंगल, ट्राइंगल ए बी डी का एरिया 84 सेंटीमीटर, 84 मीटर स्क्वायर। तो ये आ गया हमारे पास एक part, area of triangle A B D. अब बात को समझना, यहाँ पे क्योंकि राइट ट्राइंगल का सिंबल दिया था इसलिए मैंने ये चीज की है, लेकिन इस ट्राइंगल में यहाँ पे रेक्टेंगल बोला होगा तो राइट ट्राइंगल ही। मैं एक काम कर सकता हूँ कि टोटल एरिया ऑफ रेक्टेंगल में से ये ट्राइंगल अगर मैं माइनस कर दूं तो ये एरिया भी निकल के आ सकता है। तो करने के तरीके दो हैं इसको, या तो आप डायरेक्ट 24 इंटू सेवन इंटू हाफ कर दें, राइट ट्राइंगल का एरिया निकाल लें, या आप पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकाल के इस एरिया को माइनस कर दें तो ये एरिया आ जाएगा। देखिएगा, now Now area of rectangle, area of rectangle, और रेक्टेंगल का नाम आपको दिया है ए बी सी डी। ये आपका आ जाएगा लेंथ मल्टीप्लाइड विद ब्रेथ, मतलब 24 फोर इंटू सेवन, ठीक है। तो seven into four is twenty eight, two पर carry, seven into two is fourteen, fifteen, sixteen, one sixty eight centimetre square आएगा। एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमें जरूरत नहीं थी, हमें पता करना है ट्राइंगल ए बी डी, हमें पता करना है ट्राइंगल बी डी सी। तो बी डी सी जो ट्राइंगल है, देयरफॉर ट्राइंगल बी डी सी, तो एरिया ऑफ, मैं ऐसा बोल देता हूं, area of, area of triangle B D C is equals to area of rectangle minus area of triangle A B D, area of triangle A B D, ऐसा कर देंगे तो भी वही आंसर आने वाला है। देखिएगा एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमारा आया 168, तो ये आ गया 168 माइनस 84, तो इसमें से माइनस 84 कर दीजिए, तो 8 में से 4 गए 4, 16 में से 8 गए 8, ठीक है, तो 84 सेंटीमीटर स्क्वायर ये हमारी वैल्यू आएगी एरिया ऑफ ट्रायंगल BDC। तो ये ट्रायंगल BDC का एरिया आ गया। समझ आ रहा है कैसे हमने किया? सिंपल था। एक तरीका ये था, दूसरा तरीका था कि 24 फोर इंटू सेवन इंटू हाफ कर दो, सेम चीज जो ऊपर किया था वो यहाँ पे भी कर सकते थे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हमारा सॉल्व हो गया है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। Triangle ABC is a right angle triangle, तो ये बोल रहा है एबीसी एक ट्रायंगल है जो कि एंगल बी पे जो है 90 डिग्री, एंगल बी जो है वो 90 डिग्री का एंगल है, तो राइट एंगल है बी पे। And BD is perpendicular to AC, और BD जो है वो AC के परपेंडिकुलर है, ठीक है, मतलब 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे भी बन रहा है। फिर आगे बोल रहा है if AB is 8 centimetre, अगर AB की वैल्यू 8 सेंटीमीटर की है, ठीक है, BC is 15 centimetre and AC is 17 centimetre, find the area of a triangle ABC, also find the length BD। आप BD भी बताइए। तो सबसे पहले तो हमें ट्रायंगल का एरिया निकालना है। तो देखिएगा हमें क्या क्या गिवन है, तो हमें गिवन में है triangle ABC, given triangle ABC हमें गिवन है, ठीक है, तो ABC ट्रायंगल हमें गिवन है। इसके बाद आ, एंगल बी जो है ये 90 डिग्री गिवन है, ठीक है, और उसके बाद ए बी की जो वैल्यू भी हमें गिवन है, ए बी हमें 8 सेंटीमीटर गिवन है, बी सी हमें 15 सेंटीमीटर गिवन है, ठीक है, और ए बी को हम बोलेंगे यहाँ पे ऑल्टीट्यूड, ये ऑल्टीट्यूड है, ठीक है, और यहाँ पर BC जो है ये बेस है, क्लियर है। और ये जो AC है, AC भी हमें गिवन है, AC हमें दिया है 17 सेंटीमीटर, जो कि एक हाइपोटेन्यूस है, हाइपोटेन्यूस, ठीक है। अब हमें एरिया निकालना है सबसे पहले, तो area of triangle ABC is equals to half multiplied with base multiplied with altitude. जो दोनों तीनों चीजें गिवन है इससे हम आराम से निकाल सकते हैं। Half multiplied with base, base आपने 15 को लिया था, ऑल्टीट्यूड 8, ये 8 आ जाएगा, 2 से 8 कटेगा 4 टाइम्स और 15 इंटू फोर तो ये आपका आ जाएगा, आ, 60, 5 इंटू फोर इज 20 और ये 60, तो ये आ गया 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपको एरिया मिल गया, एरिया ऑफ ट्राइंगल ABC। लिख देता हूँ यहाँ पे मैं एरिया ऑफ ट्राइंगल ABC। चलिए इसके बाद क्या करेंगे आप लोग, इसके बाद आपको निकालना है बीडी। तो बीडी निकालने के लिए मैं यूज कर लेता हूं ब्लू पेन का, ठीक है। अब देखिएगा, अगर मैं 2 मिनट के लिए ये चीजें यहाँ पे रिप्लेस कर दूं और मैं कहूं कि आप एसी को बेस मान लो, एसी अगर बेस है और ये अगर ऑल्टीट्यूड है, तो इस ट्रायंगल का एरिया भी आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। कैसे निकाल सकते हैं, if, if AC is base, ठीक है, area of triangle ABC is equals to half multiplied with AC multiplied with इस बेस का करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड, वो कहलाएगा BD। क्लियर है? और ये हमारी वैल्यू आ जाएगी हाफ मल्टीप्लाइड विथ AC। AC आपको दिया है 17, आपको BD नहीं पता, यही तो पता करना है। और इस ट्रायंगल का एरिया तो चेंज होने ही नहीं वाला, वो तो फिक्स है, यही साइड्स है इसकी जो दी हुई है, यही साइड्स है, 8 सेंटीमीटर, ये इसकी साइड दी हुई है 8 सेंटीमीटर। तो अब आप ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे एरिया जब चेंज नहीं हो रहा, एरिया वही का वही है, तो यहाँ पे मैं इसको 60 लिख दूं, area of area if AC is base, area of triangle ABC is 60। अब अभी बेस मैंने बीसी लिया था जब 60 निकाला, अब मैं बेस एसी को ले रहा हूं, कोई अंतर नहीं, आप किसी को भी बेस ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन जब ये बेस लेंगे तो इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड ये बन रहा है, ठीक है। और हमने इससे पहले क्या किया था, जब हमने बेस इसको लिया था तो इसका करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड ये था, कोई डाउट नहीं है यहाँ पे, तो बस वही हमने किया है। तो टू इंटू सिक्सटी कर दीजिए, sixty into two upon seventeen, ये आपकी बीडी की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है?
अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए और मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए आपका जवाब क्या आ रहा है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा सॉल्व करके लिख देता हूँ, two into six is twelve, one twenty upon seventeen, ठीक है। तो एक सौ बीस बाय सत्रह डेसिमल में आपका आंसर आएगा डेफिनेटली, है ना। और डेसिमल में आप मुझे बताइए one twenty by seventeen centimetre, मैं इसको फ्रैक्शन में छोड़ रहा हूँ, आप मुझे डेसिमल में कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर दीजिए, ठीक है। और हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। तो कैसे सॉल्व करना है इसको कॉपी कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके आंसर निकालिए, कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए और हम मूव कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। चलिए बोर्ड कर देते हैं यहाँ पे क्लियर। क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है और जब मैं वर्ड यूज करता हूं आइसोसेलेस ट्रायंगल तो इसका मतलब होता है कोई दो साइड इक्वल है। अब यहाँ पे आप देखेंगे 12.5 सेंटीमीटर, 12.5 सेंटीमीटर मतलब ये पूरी साइड इस पूरी साइड के इक्वल है। इसका मतलब ए बी जो है वो ए सी के इक्वल है, A B is equals to A C, ठीक है। ये आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब हो गया। विथ देखो आगे भी लिखा with A B is equals to A C which is equals to 12.5 centimetre, तो ये आपको क्वेश्चन में भी दिया था, ठीक है। अब आगे and B C is 15 centimetre, B C क्या है, बी सी बेस मान ले, तो बी सी क्या है यहाँ पे, बी सी जो है वो बेस है और बेस आपको गिवन है वो दिया है 15 सेंटीमीटर, ठीक है, ये गिवन है। आगे क्या बोला है, the height from A to B C, तो ए से बी सी तक का जो ऑल्टीट्यूड है ये आपको गिवन है 7.5 centimetre, the height from A to B C, तो ए डी आपको हाइट गिवन है, ए डी आपको बोली है 7.5 सेंटीमीटर, ठीक है। That is AD 7.5 centimetre. Find the area of triangle ABC. आप इस ट्रायंगल एबीसी का सबसे पहले एरिया बताइए। तो इसका एरिया, तो फर्स्ट पार्ट देखिएगा, area of triangle ABC is equals to half multiplied with base multiplied with altitude, यही होगा। तो इसका मतलब area of triangle ABC में बेस और ऑल्टीट्यूड दोनों आपको पता है, बेस और ऑल्टीट्यूड दोनों आपको पता है, तो हाफ मल्टीप्लाइड विथ बेस आपको दिया हुआ है 15, मल्टीप्लाइड विथ ऑल्टीट्यूड दिया है 7.5, और 7.5 को मैं लिख सकता हूँ 75 बाई 10। तो एक काम करिए, इसको फ्रैक्शन में लिख देते हैं 75 बाई 10, कोई इशू नहीं है। चलिए कुछ कट रहा है तो यस 15 और 10 कट रहा है 5 से, तो 5 3 टाइम्स 15, 5, 5 2 टाइम्स 10, ठीक है। और कुछ कट रहा है तो नहीं, इसका आंसर डेसिमल में आने वाला है, तो 2 से कुछ नहीं कट रहा, तो 3 को 75 से मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा 22 upon four, two two five upon four. कैसे आया सर? थ्री इंटू सेवेंटी फाइव किया। देखिए सेवेंटी फाइव को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो three into five fifteen, three into seven is twenty one, twenty two. बस इतना आसान है। अब फोर से डिवाइड करना है टू टू फाइव को, तो फोर से डिवाइड करना है टू टू फाइव को, कर दीजिए। फोर फाइव टाइम्स ट्वेंटी होता है, बचा टू और फाइव कैरी आ जाएगा तो ट्वेंटी फाइव। फोर के टेबल में ट्वेंटी फाइव तो नहीं आता, but four six times twenty four होता है, रिमाइंडर में बचेगा वन, पॉइंट लगाया वो वन हो जाएगा टेन, और फोर टू टाइम्स होता है एट, ठीक है, तो बचेगा टू रिमाइंडर, पॉइंट लगा था जीरो, ट्वेंटी, फोर फाइव टाइम्स होता है ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा आपका answer fifty six point two five centimetre square. ये आपका area of triangle A B C आ गया। अब अभी तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, ये तो एक पार्ट सॉल्व हुआ है बस। आगे क्या बोला था, what will be the height from C to A B. आप बताइए अगर सी से मुझे हाइट लेनी है तो सी से हाइट, ये वाली हाइट क्या होगी, ये वाली हाइट कैलकुलेट करिए अगर इसको मैं बेस मान लेता हूं, ठीक है। Now now if if A B is base, तो इस केस में area of triangle A B C यही था जो कि चेंज नहीं होने वाला, एरिया वही का वही रहेगा, ये हो जाएगा हाफ मल्टीप्लाइड विथ बेस क्या है ए बी, और ए बी का करस्पॉन्डिंग ऑल्टीट्यूड है ई सी, और आपको ये ई सी ही कैलकुलेट करना है। बोला है इन्होंने what will be the height from C to A B, मतलब सी ई कैलकुलेट करना है, तो यहाँ ई सी लिख लें या सी ई लिख लें, बात एक ही है, सी ई लिख लेते हैं। चलिए, तो base area of triangle ABC आपको दिया है fifty six point two five which is equals to half multiplied with AB की वैल्यू, AB की वैल्यू दी है twelve point five multiplied with CE, और ये CE यहां से कैलकुलेट होके आपको मिल जाएगा। एक काम करते हैं, ब्लैंक शीट ले लेते हैं, तो ब्लैंक शीट पे आपको चीजें समझ आएंगी। चलिए ध्यान दीजिएगा, ब्लैंक शीट यहाँ पे कहाँ गई, चलिए ये पिछला मटेरियल हमने क्लियर नहीं किया था। चलिए ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी, क्या आई है, यहाँ पे मैं आता हूँ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन थी हम लोग सॉल्व कर रहे थे, फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव, यहाँ मैं लिख देता हूँ fifty six point two five is equals to half multiplied with half multiplied with twelve point five, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव मल्टीप्लाइड विथ, और ये वैल्यू आ जाएगी सीई की, ठीक है, तो सीई की वैल्यू देखिए क्या निकल के आएगी। सीई यहीं छोड़ दीजिए, ये 256.25 के पास चला जाएगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ठीक है, और नीचे आ जाएगा 12.5, कोई डाउट नहीं है। डेसिमल रिमूव कर दीजिए ऊपर नीचे के, तो देखिए 56 पॉइंट का तो ये हो जाएगा 5625 मल्टीप्लाइड विथ 100। इसका डेसिमल रिमूव किया, उसके बाद दो डिजिट थे, नीचे 100 लगा दिया। यहाँ पे एक डिजिट था तो यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ 125, ऊपर 10 आ गया, कोई डाउट नहीं है यहाँ पर, ठीक है। जीरो से ये जीरो कटा, टू से ये टेन कटा फाइव टाइम्स, इस फाइव से ये पूरी बड़ी वैल्यू कट गई, तो सीई की वैल्यू देखिए क्या आएगी। फाइव से ये कटा तो five one times five, five one times five बचा twelve, five two times ten बचा twenty five, five five times twenty five upon one twenty five, ये आपके पास फ्रैक्शन बचेगा। अभी भी कट रहा है ये, तो और फाइव से काट लीजिए क्योंकि यूनिट प्लेस पे फाइव लिखा था तो फाइव से डिविजिबल है। Five two times ten, five five times twenty five, और इसको काटेंगे फाइव टू टाइम्स टेन, ठीक है, और five again two times ten, five five times twenty five, again काट दीजिए तो five five times twenty five, five four times twenty और five five times twenty five, five से अगेन काट दीजिए, five nine times is forty five, C E की वैल्यू आएगी नाइन सेंटीमीटर। इतना आसान है सॉल्व करना, क्लियर है। तो थोड़ा सा आपको कॉमन वेरी कॉमन फैक्टर्स को काटना आना चाहिए, ठीक है, या आप सिंपल रफ में आप डिवाइड कर दीजिए। क्लियर है यहाँ तक? चलिए बोर्ड कर देते हैं क्लियर, और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे भी हम यहाँ पे कर देते हैं क्लियर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है? Find the area of the shaded region. अब इसमें शेडेड कौन सा है सर? तो ये ब्राउन पार्ट शेडेड है आपका, ठीक है। इसका एरिया कैसे निकालें? तो इसका एरिया कैसे निकालें, सबसे पहले तो आप एक काम करिए, मैं रेड पेन से आपको दिखा देता हूं, आप इस पार्ट का एरिया कैलकुलेट करिए। इसको मैं नाम दे देता हूं ए बी सी डी, ठीक है। तो ये एक रेक्टेंगल हमें दिखेगा, देखना area of rectangle, area of rectangle A B C D, यहां पे लिख देता हूं A B C D is equals to length multiplied with its breadth, और लेंथ टोटल दिए सिक्स प्लस सिक्स मतलब ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा टू को, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये ए बी सी डी वाला एरिया आया। फिर हम कर रहे हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एक रेक्टेंगल हमें और दिख रहा है यहाँ पर, तो आप देखेंगे यहाँ पे ये सिक्स दिया है, ये सिक्स दिया है, तो ये रेक्टेंगल नहीं है, स्क्वायर है। एरिया ऑफ स्क्वायर यहाँ लिख देते हैं एरिया ऑफ स्क्वायर, तो एरिया ऑफ स्क्वायर यहाँ पे क्या दिया है, तो वो स्क्वायर का नाम दे देते हैं डी ई एफ, ठीक है। तो A B C D E F G, तो डी ई एफ जी कर देते हैं इसको। देखिएगा यहाँ पे D E F G is equals to six into six, तो सिक्स मल्टीप्लाइड विद सिक्स, ये सिक्स दिया है, ये सिक्स दिया है, ठीक है। तो छह से छह को मल्टीप्लाई किया, ये हमारा आ जाएगा thirty six centimetre square. Therefore area of given figure, area of given figure ये हमारा आ गया 24 प्लस 36, तो ये आ जाएगा हमारा 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। टोटल पूरे फिगर का एरिया आ गया। अब क्या करना है सर, तो इसको ध्यान से देखो। तो यहाँ पे अब क्योंकि 90 डिग्री देखो, 90 डिग्री कहाँ मिलेगा, तो 90 डिग्री आपको यहाँ दिख रहा है। देखो ये ब्राउन जो पार्ट है ये शेडेड पार्ट है, तो ब्राउन पार्ट को कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे ये राइट ट्रायंगल बनता हुआ हमें नजर आएगा। क्लियर है ये चीज? एक काम करते हैं, थोड़ा सा आपको क्लियर करके सिर्फ इतना ही पार्ट दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो नाम दिया था ये दिया था ए बी सी डी, है ना, और सॉरी डी यहाँ पे दिया था और ई यहाँ दिया था, तो ई एफ और जी। तो कुल मिला के आपने टोटल फिगर का एक एरिया निकाल लिया 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आपको ये वाले ट्रायंगल का अगर एरिया निकालना है तो यहाँ पे क्योंकि 90 डिग्री दिया हुआ है तो हम कहेंगे therefore area of triangle D E F, D E F is equals to half multiplied with base मान लेते हैं डी ई को, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ ऑल्टीट्यूड मान लेते हैं ई एफ को, तो ये आपका आ जाएगा हाफ मल्टीप्लाइड विद डी ई की वैल्यू आपको दी है जी एफ, तो जी एफ सिक्स सेंटीमीटर दी है, six मल्टीप्लाइड विथ ई एफ, ये ऑल्टीट्यूड दिया यहाँ से यहाँ सिक्स सेंटीमीटर, तो टू से ये सिक्स कटा थ्री, तो three into six is eighteen, eighteen centimetre square. ये area of triangle, area of triangle D E F, बहुत आसान था निकालना, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया। अब हमें निकालना है ये वाला एरिया, कौन सा, ये वाला। तो इस एरिया को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस एरिया को निकालने के लिए क्यों ना हम एक ट्रायंगल ए बी डी को निकाल लें, फिर एक ट्रायंगल बी सी ई को निकाल लें, इन दोनों को सम करें तो टोटल जो एरिया हमने A B C D rectangle का निकाला था उसमें से ये वाला एरिया और ये वाला एरिया को अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास ये वाला एरिया आ जाएगा, कौन सा, बी डी ई। तो मैं बोल रहा हूं यहां पर देखिएगा, area of triangle B E D और यही आपको अभी निकालना बचा है। तो B E D is equals to area of rectangle, area of rectangle और area of rectangle A B C D आप निकाल चुके हैं ऊपर, इसमें से माइनस कर दीजिए किसको, area of triangle, area of triangle A B D और इसमें से माइनस कर दीजिए एरिया ऑफ ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल, बी सी ई। अगर आप ये एक्शन लेते हैं, ठीक है, इससे आप ऊपर वाला ट्रायंगल, ट्रायंगल बी ई डी निकाल लेंगे, ये जो पार्ट है ये निकाल लेंगे। क्लियर है? तो इसको निकालने के लिए अब देखिए हम क्या करेंगे। इसको निकालने के लिए हम एक ले लेते हैं ब्लैंक शीट। तो area of triangle A B D कितना है वो हमें नहीं पता, तो हम यहाँ लिख लेते हैं area of triangle A B D is equals to, तो ए बी डी यहाँ पे 90 डिग्री, ठीक है, तो ये हमें ए बी बेस मान लेते हैं, तो ये हो जाएगा half multiplied with A B दिया है 12, सिक्स प्लस सिक्स बारह, और ए डी आपको दिया है 2 सेंटीमीटर, तो ये टू, टू से 2 कट गया तो ये आ गया 12 सेंटीमीटर स्क्वायर। और area of triangle, area of triangle कौन सा triangle, B C E, B C E देखिएगा, इसके लिए हम कहेंगे half multiplied with, half multiplied with 2 multiplied with E C, तो 2 इंटू सिक्स, टू इंटू सिक्स, टू से 2 कट गया, यहाँ पे आएगा 6 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, अभी हमें क्या करना है, तो देयरफॉर एरिया ऑफ ट्रायंगल जो हमने लाल पेन से मार्किंग की हुई है B D E, area of triangle B E D is equals to area of right triangle, area of rectangle A B C D is 24, 24 में से मैं माइनस कर दूंगा 12 को और 6 को, तो ये आ जाएगा 24 माइनस 18, और 24 माइनस 18 कितना होता है, तो इसको देखिएगा 14 में से 8 गए तो यहाँ बचेगा 6, और फिर 1 में से 1 गया तो 0, तो 6 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा area of triangle B E D आ गया। अब मुझसे पूछा था शेडेड पार्ट पूरा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 6 सेंटीमीटर स्क्वायर को, therefore area of shaded region, area of shaded region is equals to, यहां पे मैं एरिया दे रहा हूं, area of triangle B E D plus area of triangle, तो एक तो बी ई डी, ठीक है, इसमें आप ऐड कर दीजिए D E F, F E D जो आपने निकाला था अभी, कहाँ निकाला है, ये निकाला है D E F, triangle D E F, तो area of triangle D E F को आप ऐड करके जवाब दे दीजिए। बस आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है।
तो ये आपका आ जाएगा एरिया ऑफ ट्राइंगल BED मतलब six, six plus area of triangle DEF is 18, तो 6 प्लस 18 कर दीजिए, तो ये आ जाएगा 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका जवाब है। ये वो पोर्शन आया है जो कि ब्राउन कलर में यहाँ दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो ब्राउन कलर में दिख रहा था, हमने इस पोर्शन का एरिया कैलकुलेट करके फाइनली दे दिया। खत्म बात। तो बस क्वेश्चन नंबर 15 ऐसे ही सॉल्व करना था। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, पीछे से भी बना लेते हैं स्पेस। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। 1 6 में क्या कह रहा है, find the height of a triangle whose area is 65 square centimetre and whose base is. अब कोई भी तो एक ट्रायंगल है, मैं बोल देता हूं चलो ये ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल का आपको एरिया पता है, ए बी सी का एरिया पता है, और इसमें आपको बेस 13 सेंटीमीटर पता है। तो वो कह रहा है इस ट्रायंगल की हाइट बताइए, मतलब ये बताना, हाइट हमेशा नीचे से 90 डिग्री बनाती है। तो आपको कुल मिला के यहाँ पे क्या बताना है, यहाँ पे अगर मैं इसको डी पॉइंट डाल दूं तो आपको एडी की वैल्यू निकालनी है। टू फाइंड एडी, मैं ऐसा लिख देता हूँ, तो to find, to find AD, और एडी निकालने के लिए हमें गिवन भी कुछ ना कुछ होगा। तो गिवन में हमें एक ट्रायंगल एबीसी दिया है और ट्रायंगल एबीसी में हमें एरिया गिवन है, तो area of triangle ABC, area of triangle ABC हमें गिवन है, और ये हमें कितना गिवन है, find the height of the triangle whose area is 65 centimetre square, 65 centimetre square है। बेस हमें नोन है, तो बेस ऑफ ट्रायंगल एबीसी हमें नोन है, तो बेस ऑफ ट्रायंगल, यहाँ पे बेस हम बीसी को मान लेते हैं, बेस बीसी हमें गिवन है, तो बेस बीसी हमें गिवन है कितनी, ये दिए 13 सेंटीमीटर, ये आ जाएगा 13 सेंटीमीटर। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, अगर बेस 13 सेंटीमीटर है तो हम यहाँ पे ऑल्टीट्यूड मतलब एडी कैसे निकालेंगे, तो ये है therefore area of triangle ABC is equals to half multiplied with base है बीसी और ऑल्टीट्यूड है एडी, ये है। तो half multiplied with base, base आपको कितना दिया है बीसी 13 और एडी कितना दिया है यही तो निकालना है, ठीक है। एरिया कितना गिवन है, ये गिवन है 65, तो ये वैल्यू आपकी सॉल्व होगी, ये इक्वेशन सॉल्व होगी, ये सॉल्व होगी तो 65 into two transposition method upon 13, ठीक है, ये एडी की वैल्यू आ जाएगी। खत्म बात। 13 इंटू फाइव कितना होता है, तो 13 इंटू फाइव आप देखेंगे 65 होता है और 5 इंटू टू होता है 10, तो इसका मतलब एडी की वैल्यू आ जाएगी 10 सेंटीमीटर। खत्म बात। मैं कहूँगा 2 से 3 मार्क्स का इस प्रकार का क्वेश्चन डेफिनेटली आपको देखने को मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर 16 के बाद हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। Find the base of the triangle whose altitude is 10 centimetre. ये कह रहा है एक ट्रायंगल का आप बेस फाइंड करिए, A B C, B C को फाइंड करिए। अगर इसका ऑल्टीट्यूड 10 सेंटीमीटर गिवन है तो ए डी अगर आपको गिवन है, A D is 10 centimetre. To find B C, यहाँ पे हमें पता क्या करना है, टू फाइंड बी सी, और आपको गिवन क्या है, ए डी आपको गिवन है। चलिए, और आपको क्या गिवन है, एरिया आपको गिवन है, तो एरिया आपको गिवन है, area of triangle A B C आपको गिवन है, और ये आपको दिया हुआ है, मैं ऐसा बोल देता हूं कितना दिया है, 0.5 स्क्वायर मीटर, 0.5 मीटर स्क्वायर। अब देखो 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, है बहुत इजी, लेकिन 3 मार्क्स का क्यों? क्योंकि आपको एक कन्वर्जन भी करना पड़ेगा। वैल्यू एरिया की दी है मीटर स्क्वायर में, और ऊपर जो लेंथ दी है, मतलब जो आपको एडी दिया है ऑल्टीट्यूड, वो 10 सेंटीमीटर दिया है, तो एक आपको सेंटीमीटर दिया है और नीचे मीटर में एरिया दिया है। तो यहाँ तो आप मीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर स्क्वायर में बदल लो, या आप सेंटीमीटर को मीटर में बदल दो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। इसके लिए आप क्या करेंगे, चलिए तो सबसे पहले देखिएगा, एज वी नो, जैसा कि हमें पता है, पूरा कन्वर्जन करना पड़ेगा, ठीक है। 1 मीटर बराबर होता है 100 सेंटीमीटर के, ठीक है। इसका मतलब वन बाय हंड्रेड जो मीटर है ये बराबर होगा 1 सेंटीमीटर के। ये स्केल समझ आ रहा है, ये 101 के नीचे आ जाएगा। अब 10 सेंटीमीटर कितने के बराबर होगा, तो 10 सेंटीमीटर बराबर होगा, देयरफॉर 10 सेंटीमीटर बराबर होगा 1 बाय हंड्रेड मल्टीप्लाइड विद 10, और ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। 0 से 0 गया, इसका मतलब 1 बाय टेन मीटर के बराबर होता है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। आपने क्या किया, आपने 10 सेंटीमीटर को बदल दिया 1 बाय टेन मीटर के अंदर। चलिए, अगर ये मीटर के अंदर बदल दिया है तो आपको बीसी फाइंड करना है। Therefore area of triangle ABC is equals to half multiplied with base multiplied with height. तो एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी आपको 0.5 मीटर स्क्वायर दिया है, which is equals to half multiplied with base. तो बेस बीसी आपको निकालना है, मल्टीप्लाइड विथ हाइट जो है, हाइट आपकी ऑलरेडी मीटर में आ गई है, तो 1 बाई टेन मीटर। अब देखो सब कुछ मीटर में, तो आपका आंसर भी मीटर में आने वाला है, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो ये आपका हो जाएगा 0.5 multiplied with 2 multiplied with 10 is equals to BC. कैसे किया सर? मैंने क्या किया, जो डिनोमिनेटर में था उसको यहां ले जाके मल्टीप्लाई कर दिया, ये 10 भी यहां जाके मल्टीप्लाई हो गया, खत्म। अब 0.5 इंटू 2 कितना होता है, तो ये अगेन होता है 10, ठीक है, और 1.0 multiplied with 10 is equals to BC.
अब 0.1.0 का मतलब है वन इंटू टेन, तो ये आ जाएगा 10, ठीक है, और 10 सेंटीमीटर हमारी वैल्यू आएगी किसकी, 10 मीटर हमारी वैल्यू आएगी बीसी की, तो ये 10 मीटर में आंसर आएगा। बीसी की वैल्यू 10 मीटर आई क्योंकि सारे यूनिट हमने मीटर में चेंज कर लिए थे। तो जब वैल्यू हमारी मीटर में आ रही है और वो आ रही है 10 मीटर, तो ये था हमारा क्या, तो फाइंड द बेस, बेस जो है वो हमारा 10 मीटर का होगा। खत्म बात। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। Find the base of a triangle whose area is 3.9 square meter and whose height is 260 centimeter. अब देखो हाइट सेंटीमीटर में दी है और एरिया मुझे मीटर स्क्वायर में दिया है, तो इसका मतलब मुझे क्या गिवन है, पहले तो हम वो लिख लेते हैं। तो हमें गिवन है एरिया ऑफ ट्रायंगल, और उस ट्रायंगल का मैं एक नाम दे दूं क्या, तो मैं ऐसे बोलता हूं ट्रायंगल ए बी सी की ये लोग बात कर रहे हैं, जिसका एरिया इन्होंने मुझे 3.9 मीटर स्क्वायर, ठीक है, यूनिट अगर मैं शॉर्ट में एम लिख रहा हूं तो एम की पावर 2, ठीक है, एंड हुज हाइट इज, तो हाइट भी मुझे दी है, हाइट मतलब यहाँ पे ऑल्टीट्यूड दी है, तो हाइट ऑफ ट्रायंगल भी मुझे गिवन है। तो हाइट ऑफ ट्रायंगल, तो एक ट्रायंगल बना लो, देखो ये ट्रायंगल है मान लो, तो यहाँ पे इस ट्रायंगल का नाम है ए बी सी और हाइट मैं बोलता हूँ कि ये ए डी है, तो हाइट मुझे ए डी गिवन है और ये हाइट मुझे इन्होंने दी है 260 सेंटीमीटर, ये मुझे सेंटीमीटर में दिया है। अब मुझे क्या करना है कुल मिला के, अगर ये 260 सेंटीमीटर दिया है तो मुझे बेस निकालना है, टू फाइंड, टू फाइंड, तो मुझे बेस कैलकुलेट करना है और बेस है हमारा बेस बी सी, ठीक है। तो ये पता करने के लिए एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो एरिया का फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ ट्रायंगल। अगर मैं बोलता हूँ यहाँ पे, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल में ये हमारा होता है half multiplied with base multiplied with altitude, ठीक है, हाइट जिसकी ये लोग बात कर रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यूनिट जो है, यूनिट आपको चेंज करनी पड़ेगी। ये मीटर स्क्वायर में एक काम करो, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लो। तो देखो एक मीटर क्योंकि 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है, ठीक है, और मुझे 260 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करना है, इसका मतलब एक सेंटीमीटर जो है, ठीक है, एक सेंटीमीटर जो है वो वन बाय हंड्रेड मीटर के बराबर होगा। इसका मतलब 260 सेंटीमीटर जो बराबर होगा ये होगा one by hundred multiplied with 260। इसको मैं 260 रुपये से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो यहाँ पे एक जीरो से तो जीरो कट जाएगा, 2.6 मीटर आएगा। तो ये 260 सेंटीमीटर जो है ये 2.6 मीटर के बराबर होगा। अब देखो दोनों यूनिट मीटर में हो गई हैं, तो अब मैं चीज़ों को सॉल्व कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं करूँगा area of triangle, area of triangle ये है 3.9, ठीक है, हाफ मल्टीप्लाइड विथ बेस मुझे कितना दिया है, तो बेस मुझे इन्होंने दिया है बीसी, यही जो मुझे फाइंड करना है, मल्टीप्लाइड विथ ऑल्टीट्यूड, ऑल्टीट्यूड मुझे इन्होंने दिया है 2.6 मीटर।
ये हो गया। अब ये टू यहाँ 3.9 के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और अपॉन में 2.6 आएगा और ये हमें वैल्यू BC की दे देगा। ऊपर नीचे डेसिमल के बाद एक ही प्लेस है, एक ही डिजिट है, तो डेसिमल के बाद क्योंकि एक ही डिजिट है तो डेसिमल से डेसिमल रिमूव हो जाएगा और ये टू से 26 कट जाएगा तो two one times, two three times six हो जाएगा और 13 से 39 जाएगा थ्री टाइम्स। तो मैं ऐसा कहूंगा कि जो बेस है BC इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी और ये निकल के आएगी थ्री सेंटीमीटर। कितना निकला? तीन सेंटीमीटर नहीं, तीन मीटर, क्योंकि सारे यूनिट मीटर्स में थे। तो आपको यूनिट का ध्यान रखना पड़ेगा, इसलिए ये क्वेश्चन जो है ज़्यादा मार्क्स में दिया जाता है क्योंकि यही गलती होती है। ठीक है, तो यूनिट्स की गलती आप एकदम कर सकते हैं, हो सकता है आप यूनिट्स का ध्यान ना रखें, इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। और क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, तो क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है field is in the form of a right triangle. एक फील्ड है जिसका शेप जो है वो एक राइट ट्रायंगल का शेप है, तो ये एक राइट ट्रायंगल है। ठीक है, अब a field is in the form of a right triangle with hypotenuse 50 metre. इसका जो हाइपोटेन्यूज है वो 50 मीटर का है। ठीक है, and one of the perpendicular side is 40 metre, और इन दोनों में से जो साइड है उसमें जो परपेंडिकुलर साइड है वो 40 मीटर की है। ठीक है, find the area of the field. आप बताइए फील्ड का एरिया क्या होगा। अब देखिएगा फील्ड क्योंकि 90 डिग्री एक एंगल बना रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं कहूंगा इस ट्रायंगल का नाम है ए बी सी। ठीक है, एंगल या ऐसा बोल लो कि triangle A B C is a right triangle, is a right triangle. ये एक राइट ट्रायंगल है। ठीक है, एंगल बी जो है वो 90 डिग्री हमें दिया है। ठीक है, ये हमें गिवन है। और यहाँ पे मुझे हाइपोटेन्यूज की बात की गई है, तो हाइपोटेन्यूज जो है, हाइपोटेन्यूज है AC, तो hypotenuse AC is equals to 50 metre. ठीक है, और जो परपेंडिकुलर है, ठीक है, परपेंडिकुलर ये आपको नोन है, और परपेंडिकुलर आप यहाँ पे ए बी को बोल दो, तो ये है आपका कितना 40 मीटर, दोनों यूनिट मीटर्स में है, ये मैंने चेक कर लिया, ये आपको गिवन था। ठीक है, पता क्या करना है, तो मुझे एरिया निकालना है, area of triangle, area of triangle A B C मुझे फाइंड करना है, तो ये मुझे फाइंड करना है। इसके लिए मैं क्या करूंगा, तो इसके लिए अगर मुझे ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो मुझे परपेंडिकुलर बेस दोनों पता होना चाहिए। क्योंकि मुझे बेस नहीं पता, इस कारण मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगा। तो using pytho theorem, using Pythagoras theorem, ठीक है, पाइथो लिख के आप डॉट भी लगा सकते हैं। तो यूजिंग पाइथो थ्योरम मैं कहूँगा हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर हमेशा इक्वल होता है perpendicular square plus base square के, तो परपेंडिकुलर स्क्वायर और बेस स्क्वायर के बराबर होगा। ठीक है, इसका मतलब हाइपोटेन्यूज आपको दिया है 50 और 50 का आप कर देंगे square which is equals to 40, 40 का आप कर देंगे स्क्वायर प्लस बेस आपको नहीं पता तो बेस आपका है यहाँ पे बीसी, मैं ऐसा लिख सकता हूं कि बीसी का होल स्क्वायर। ठीक है, अब 50 का स्क्वायर तो 5 इंटू फाइव होता है 25, डबल जीरो, ये 40 इधर आएगा, या एक काम करते हैं अपन एक स्टेप बढ़ा लेते हैं, 4 इंटू फोर सिक्सटीन होता है, 1600 प्लस बीसी का स्क्वायर। ठीक है, और बीसी का स्क्वायर फाइनली कितना आएगा, तो बीसी का होल स्क्वायर आएगा 2500 में से आप मल्टीप्लाई कर दो 1600 को, तो ये आपका आ जाएगा 900। क्लियर है, और 900 आपकी वैल्यू आई है बीसी का होल स्क्वायर। इसका मतलब दो कोई सेम वैल्यूज हैं जिनका दो बार मल्टीप्लाई करने पे 900 आएगा, तो मैं ऐसा कहूंगा बीसी की वैल्यू आएगी 30। क्यों 30 आई आपको समझ आ रहा है, क्योंकि 30 मल्टीप्लाइड विद 30 900 होता है, बीसी मल्टीप्लाइड विद बीसी 900 है, बीसी का स्क्वायर मतलब बीसी की पावर में 2 है, इसका मतलब बीसी दो बार मल्टीप्लाई हुआ, बीसी दो बार मल्टीप्लाई हुआ है तो इसका मतलब बीसी की वैल्यू 30 आएगी। अब बीसी 30 आया है दैट मीन्स ये 30 मीटर आया है, तो ये 30 मीटर आ गया। तो फाइनली मुझे बेस मिल गया। अगर मुझे बेस मिल गया तो फाइनली मैं यहाँ पे एरिया कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो area of triangle A B C इस केस में आ जाएगा one by two multiplied with base है बी सी मतलब 30 मल्टीप्लाइड विथ हाइट ये है आपकी 40, और 2 से ये 40 कटेगा तो ये आ जाएगा 30 मल्टीप्लाइड विथ 20 और ये आ जाएगा आपका 600। 600 area of the triangle आएगा मीटर स्क्वायर। बस ये आपका finally area of triangle A B C निकल के आपके सामने आ गया। कॉपी कर लीजिए, ठीक है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है इसको देखिएगा। A field is in the form of a triangle. एक फील्ड है जो कि ट्रायंगल के शेप में है, ठीक है। तो a field is in the form of a triangle if its area is 2 hectare होना चाहिए था, यहाँ पे बेसिकली एच ए लिखा है, हेक्टर है, and the length of its base is 200 metre. अब इसको समझना, यहाँ पे ये कह रहा है एक फील्ड है, ठीक है, वो फील्ड एक ट्रायंगल की शेप की है। अब मुझे ट्रायंगल ही नहीं पता किस शेप का है तो मैं कुछ भी बना देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ए बी सी एक ट्रायंगल दिया है जिसका एरिया आपको नोन है, तो area of triangle A B C is equals to 2 hectare होना चाहिए था, ठीक है। तो ये 2 हेक्टर है।
And the length of its base is, उसके जो बेस का लेंथ है, तो इसका मतलब लेंथ ऑफ बेस, और आपको बेस बीसी यहाँ पे नोन है, ये आपको दिए मीटर्स में 200 मीटर दिया है, ठीक है। देन फाइंड इट्स ऑल्टीट्यूड, आप बताइए उसका ऑल्टीट्यूड कितना होगा। तो ऑल्टीट्यूड कितना होगा, हमें एक चीज यहाँ पे नोन है, वो ये कि एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे फाइंड करते हैं। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC निकालने के लिए मैं यहाँ पे हाफ को मल्टीप्लाई करूंगा बीसी के साथ और बीसी को मल्टीप्लाई करूंगा बेस और ऑल्टीट्यूड, ऑल्टीट्यूड है एडी जो मुझे फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ मल्टीप्लाइड विद बीसी और बीसी की वैल्यू आपको कंप्लीट जो बेस दिया वो मीटर में दिया है, मतलब 200 मीटर दिया है। तो 200 मल्टीप्लाइड विद एडी को भी मैं मीटर अगर एज्यूम करके चलता हूँ तो ये 2 से 200 कटेगा, ये आएगा 100 मल्टीप्लाइड विद एडी। दोनों मीटर आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो ये मीटर स्क्वायर में वैल्यू देंगे। किस में वैल्यू देंगे? मीटर स्क्वायर में। अब यहाँ पे देखना, एज वी नो, जैसा कि मुझे पता है, मुझे ये पता है कि एक हेक्टर जो बराबर होता है, एक हेक्टर दस हजार मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। ये एरिया है, हेक्टर एक्चुअली यूज होता है बहुत बड़ी जमीन के लिए। तो यहाँ पे हेक्टर को जब आप मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं तो हेक्टर बराबर होता है दस हजार मीटर स्क्वायर के। तो दस हजार मीटर स्क्वायर का मतलब यहाँ पर है आपका दो हेक्टर जो बराबर होगा, तो दो हेक्टर बराबर होगा बीस हजार मीटर स्क्वायर के, ट्वेंटी थाउजेंड। और ये ट्वेंटी थाउजेंड क्योंकि दो हेक्टर की वैल्यू आ गई है, तो इसका मतलब इस दो हेक्टर की जगह पे मैं ट्वेंटी थाउजेंड भी लिख सकता हूँ। तो twenty thousand is equals to hundred into A D, क्योंकि ये भी तो एरिया था, ये भी तो एरिया ऑफ ट्रायंगल था, तो area of triangle A B C ये भी था और एरिया ऑफ ट्रायंगल ये भी था दो हेक्टर। तो दोनों एरिया ऑफ ट्रायंगल है, इसका मतलब दोनों की वैल्यू सेम होगी। तो इसका मतलब ये है कि बीस हजार को जब मैं डिवाइड करूंगा सौ से, तो ये मेरी एडी की वैल्यू दे देगा मीटर में, और ये एडी आएगा 200 metre. AD is equals to two hundred, two hundred metre. Clear है? तो यहाँ पर कैसे चीज़ों को फाइंड करना है वो हमने कर दिया सॉल्व फाइनली। तो क्वेश्चन नंबर 20 हो गया हमारे सामने सॉल्व, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की जगह पे। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है the base of a triangular field is, एक ट्रायंगुलर फील्ड है जिसका बेस आपको नोन है, तो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ ट्रायंगल का नाम है पी क्यू आर ले लेते हैं अब। तो base of the triangular field is 540 metre, ये है 540 metre, and its height is 230 metre, इसकी जो हाइट है ये है 230 मीटर, 230 मीटर, ठीक है। Find the cost of levelling the field at rupees 25 per acre. देखो हर एक एकड़ का जो कॉस्ट आपको दिया हुआ है, एकड़ मतलब एरिया की बात हो रही है, तो एरिया का जो कॉस्टिंग दिया है वो दिया है 25 रुपीज, ठीक है। और यहाँ पे ये दोनों वैल्यूज हमें मीटर में दी हैं, तो इसका मतलब सबसे पहले तो मैं ऐसा बोलूँगा कि बेस मुझे नोन है, बेस क्यू आर मुझे नोन है जो कि 540 मीटर है, ठीक है। और मुझे पी क्यू आर एस ले लेता हूँ इसको, तो मुझे पी एस ऑल्टीट्यूड नोन है, तो ऑल्टीट्यूड यहाँ पर कितना है, तो ऑल्टीट्यूड की वैल्यू पी एस की वैल्यू है 230 मीटर। क्लियर है ये भी। अब देखो यहाँ से क्या मैं एरिया फाइंड कर सकता हूँ, तो area of triangle P Q R ये मैं लगा दूंगा half multiplied with base multiplied with altitude. Clear है। तो इसका मतलब हाफ मल्टीप्लाई होगा बेस, बेस कितना है, तो यहाँ पे बेस है 540 और ये मल्टीप्लाई होगा ऑल्टीट्यूड के साथ मतलब 230 के साथ, तो ये वैल्यू हमारी कितनी आएगी, देखिएगा यहाँ पे ये वैल्यू आएगी area of triangle P Q R is equals to 2 से ये 540 कटेगा, तो 2 इंटू टू फोर, ठीक है, 2 into seven is fourteen and zero, दो सौ सत्तर मल्टीप्लाई होगा 230 के साथ, और ये वैल्यू मीटर स्क्वायर में आएगी, तो ये हमारा आ जाएगा दो जीरो यहाँ आएंगे, और 27 मल्टीप्लाइड विद 23 अगर मैं करता हूँ तो 3 into seven is twenty one, three into two is six, seven eight cross two into seven is fourteen, और ये आ जाएगा फाइव फोर वन और एट और दो मतलब बारह, बारह का दो कैरी वन, छः सौ इक्कीस, तो ये आ जाएगा छः सौ इक्कीस डबल जीरो, ठीक है, मीटर स्क्वायर। ये आ गया आपका area of triangle, area of triangle P Q R. आगे देखिएगा, अभी हमारा आंसर नहीं आया है, ठीक है, हमारा आंसर नहीं आया। अब देखो ये बोल रहे थे base of a triangular field is this and the height is this, find the cost of levelling the field. अब हमें ये निकालना है कि इतनी फील्ड को लेवलिंग करने का क्या खर्चा आएगा। तो उन्होंने जो खर्चा दिया है, तो एज वी नो, जैसा कि हमें पता है या एज गिवन, जैसा कि दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि एक एकड़ का खर्चा, ठीक है, वन एकड़ इज इक्वल्स टू एक एकड़ का खर्चा रुपीज ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या मैं मीटर स्क्वायर को एकड़ में चेंज कर सकता हूं, तो वो देखिएगा कैसे करेंगे।
Four zero four six point eight five six something value होती है एक एकड़ की मीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो एक एकड़ को हम इतना मीटर स्क्वायर बोल सकते हैं और इसका कॉस्ट एक्चुअल में ट्वेंटी फाइव रुपीज़ दिया है। इसका मतलब एक मीटर स्क्वायर की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहूँगा तो ये वैल्यू निकलेगी पच्चीस upon four zero four six point eight five six, अगर मैं ऐसा ले लूँ, ठीक है। एक हम फिगर लेंगे, वो बहुत अप्रोक्सीमेट फिगर लेंगे, हम एकदम करेक्ट फिगर नहीं निकालेंगे, ठीक है। तो एक मीटर स्क्वायर की अगर ये वैल्यू है तो six two one double zero metre square की कितनी, therefore six two one double zero metre square is equals to पच्चीस अपॉन फोर जीरो फोर सेवन ले लेते हैं, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू, ठीक है। इसको राउंड कर दिया तो four zero four seven multiplied with six two one double zero और ये टोटल कॉस्ट निकल के आ जाएगा। तो इसको अब आप लोग सॉल्व करिए और मुझे वैल्यू बताइए, पच्चीस upon four zero four seven multiplied with six two one double zero, solve करने पे आपका आंसर आ जाएगा। तो कैसे सॉल्व करना है, टोटल अमाउंट कैसे निकालना है, ये निकल आया। एक एकड़ का पच्चीस रुपये, तो एक मीटर स्क्वायर का कितना, एक एकड़ में इतने मीटर स्क्वायर होते हैं, ये आपको भी थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। मैं ऐसा बोलूंगा फोर जीरो फोर सिक्स, ठीक है। और ये हर जगह आपको देखने को नहीं मिलेगा, कॉम्पिटिटिव लेवल पे इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है sheet of paper measure thirty centimetre by twenty centimetre. एक रेक्टेंगुलर शीट है और यहाँ पे इन्होंने बोला है थर्टी सेंटीमीटर ऐसे में है और ट्वेंटी सेंटीमीटर ऐसे में है, ठीक है। आगे क्या बोला है इन्होंने, बोला है strip of four centimetre wide, एक चार सेंटीमीटर चौड़ी strip is cut from it all around. अच्छा, ये यहाँ पे ये बोलना चाह रहा है कि अगर मैं इस पेपर में से चार मीटर चौड़ी, ठीक है, कोई स्ट्रिप काट देता हूं, तो मैं एक काम करता हूं, ड्राइंग दोबारा बनाता हूं। देखो इस तरीके से अगर मैं एक ट्रायंगल लेता हूं, रेक्टेंगल लेता हूं सॉरी, और इस रेक्टेंगल में से मैं एक स्ट्रिप काटता हूं जो कि चार मीटर वाइड है चारों तरफ से, फोर मीटर वाइड, ठीक है। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि ये बड़ी वाली शीट थी, ठीक है, सॉरी हाँ ये बड़ी वाली शीट थी, इसमें से तुमने ये स्ट्रिपें काट के निकाल दी। कौन सी, मैं इसको शेड कर देता हूँ, तो ये शेडिंग पार्ट हमने काट के निकाल दिया, ठीक है। आप ऐसा दो मिनट के लिए एज्यूम कर लीजिए कि एक बड़ी शीट थी और इसका नाम था ए बी सी डी, अब यहाँ पे मैंने क्या किया, तो मैंने कुल मिला के यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो मैंने ये चार मीटर चौड़ी स्ट्रिप एक साइड से काट के निकाली, तो ये चार सेंटीमीटर मैंने निकाली, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। और मैंने क्या किया, ऐसे चारों तरफ से किया, इट ऑल अराउंड, ठीक है। यहाँ से भी मैंने चार सेंटीमीटर ऊपर साइड में स्ट्रिप काट के निकाल दी, तो ये फोर सेंटीमीटर की स्ट्रिप निकाल दी। ऐसे ही मैंने ये जो टुकड़ा निकाला ये भी फोर सेंटीमीटर का टुकड़ा था, ठीक है। और ये वाली स्ट्रिप भी आपकी फोर सेंटीमीटर की स्ट्रिप थी, ऐसा मान लो, ठीक है। अब ये बोल रहा है find the area of the remaining sheet, बची हुई शीट का एरिया बताइए क्या होगा। मतलब आपको ब्लू पेन से जो मैंने शेड किया है इसका एरिया बताना है ये, ठीक है। ये जो मैंने यहाँ पर एक नेट टाइप का सेंटर में बनाया ब्लू पेन से, इसका एरिया बताइए। And also the area of the cutout piece, और वो जो रेड कलर का कटआउट पीस है उसका एरिया कितना है। तो देखिएगा सबसे पहले तो मैं एरिया ढूंढता हूँ ए बी सी डी का कितना है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल, अगर आप देखें तो कंप्लीट शेप मुझे एक रेक्टेंगल दिख रहा है और रेक्टेंगल का नाम है ए बी सी डी, और इसकी लेंथ इनटू ब्रेथ हम करेंगे तो लेंथ है इसकी थर्टी सेंटीमीटर बाय ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। टोटल जो शीट थी वो मेरे पास सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की थी, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो लेंथ मुझे दिया था, ठीक है, ये दिया था थर्टी सेंटीमीटर, और यहाँ से यहाँ तक की जो ब्रेथ मुझे दी थी ये मुझे दी थी इन्होंने ट्वेंटी सेंटीमीटर। क्लियर है ये चीज? तो ये थर्टी सेंटीमीटर वो ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। Thirty into twenty is six hundred centimetre square. अब a strip of four centimetre wide is cut from all around, तो टोटल में से अब बचा कितना? तो देखो यहां से लेके यहां तक की जो न्यू लेंथ है, अगर मैं ऐसा बोल दूं, इसी के अंदर लिख दूं, अगर मैं ये सब क्लियर करके, तो ध्यान दीजिएगा, यहां से यहां तक की जो लेंथ है इसको अगर मैं स्मॉल एल बोल दूं, तो ये लेंथ इधर से चार सेंटीमीटर हटा दो, इधर से चार सेंटीमीटर हटा दो, तो टोटल थर्टी में से आप एट रिमूव कर दीजिए, चार इधर से चार इधर से, तो लेंथ ये अंदर वाली आएगी। इतना आपने हटा दिया, इतना पार्ट हटा दिया और इतना पार्ट हटा दिया, तो थर्टी में से अगर एट गए तो ये आएगा आपका ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। और ये अगर आप देखें यहां से, ये लेंथ थी, ये ब्रेथ थी, तो टोटल ट्वेंटी में से अगेन आप एट हटा दीजिए तो ये बचेगा आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर। इसका मतलब अंदर की जो शीट है वो ट्वेंटी टू बाय ट्वेल्व सेंटीमीटर की बचेगी। तो area of remaining sheet, area of remaining sheet Is equals to small L multiplied with small B, small length multiplied with small breadth. तो ये जो है ये ब्रेथ है, इसको हम स्मॉल बी बोल देते हैं। स्मॉल बी जो है ये हमारा 12 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे लेंथ हमारी आ जाएगी 22 मल्टीप्लाइड विद 12, तो ये हमारी वैल्यू कितनी आएगी, तो 22 में से 12 मल्टीप्लाई किया, two, two into two four, two into two four cross one into two is two, one into one is one, तो फोर सिक्स वन सिक्सटी फोर, तो 164 सेंटीमीटर स्क्वायर अब शीट हमारे पास बच जाएगी। क्लियर है ये चीज? चलिए, यही हमसे पूछा था, find the area of the remaining sheet, वो हमने निकाल लिया। Find the area of the remaining sheet, area of the remaining sheet आ गया। Also find the area of cut out strip, कितना काट के निकाल दिया। तो टोटल एरिया में से जब सेंटर का एरिया हटा दोगे, ठीक है, तो area of, area of cut out piece, कितना हमने टुकड़ा काट के निकाला उसका एरिया क्या है, तो टोटल एरिया में से मैं रिमेनिंग शीट का एरिया माइनस कर दूंगा, ठीक है, तो ये 600 में से 164 हो जाएगा माइनस, 10 में से 4 गए 6, ठीक है, 9 में से 6 गए 3 और 5 में से 1 गया 4, 436 सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया वो था जो मैंने कट करके निकाल दिया। क्लियर है? बस ऐसे ही चीजों को सॉल्व करना था। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने हो गया है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा। A 3 metre wide path runs around the rectangular park. एक रेक्टेंगुलर पार्क है, मान लीजिए ये रेक्टेंगुलर पार्क है और इसके चारों तरफ एक रास्ता बना हुआ है, मैं बोल देता हूँ जॉगिंग के लिए। आप लोगों ने पार्क में गए होंगे, आपने देखा होगा बीच में ग्रास लगी रहती है, गार्डन बना होता है और उसके चारों तरफ पाथ बनी होती है वॉक करने के लिए। तो वही है, ऐसे ही बोला है इन्होंने, अ 3 मीटर वाइड, वाइड मतलब चौड़ा, मतलब यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है वो 3 मीटर है चारों तरफ से, यहां से यहां तक 3 मीटर है, वहां से वहां तक 3 मीटर है और ये भी आपका 3 मीटर है। चलिए ध्यान दीजिएगा, ये सब 3 मीटर है। तो a 3 metre wide path runs around outside the rectangular park of dimension 125 metre by 65 metre. इस पार्क का जो डायमेंशन है, मतलब स्मॉल एल आपको दिया हुआ है, यहां से यहां तक ये स्मॉल एल है और ये बी है, इधर से इधर तक स्मॉल बी है और यहां से लेके यहां तक ये स्मॉल एल है। तो स्मॉल एल आपको दिया है 125 मीटर और आपको स्मॉल बी की वैल्यू दी हुई है, पार्क का ब्रेथ दिया है 65 मीटर। ठीक है, आगे क्या बोला है, find the area of the path. आप बताइए ये जो पाथ है सिर्फ इसका एरिया क्या है, ठीक है, तो ये चारों तरफ पाथ लगा हुआ है, आप इसका एरिया बताइए क्या होगा। इतना आसान है ये। चलिए देखिएगा इसका एरिया क्या होगा। तो हम एक काम कर सकते हैं, हमें लेंथ और ब्रेथ तो नोन है पार्क की, तो a 3 metre wide path runs around the outside a rectangular park. तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, लेंथ of path, path की लेंथ मैं अगर कैपिटल एल बोल दूं तो स्मॉल एल जो था वो आपका 125 था, 3 मीटर इधर 3 मीटर इधर, तो ये टोटल जो लेंथ है ये आ जाएगी 125 प्लस 6, तो ये आ जाएगी 125 तो अंदर गार्डन जिसमें ग्रीन ग्रास लगी होगी, 3 मीटर इधर वाइट, 3 मीटर इधर वाइट, तो मैं कहूँगा 3 प्लस 3, तो ये आपका आ जाएगा 3 प्लस 3 6, 6 प्लस 5 11, 11 का एक कैरी 1, 131 मीटर, ठीक है। ऐसे ही breadth of, breadth of path, path का अगर ब्रेथ की हम बात करें तो स्मॉल सॉरी कैपिटल बी हम ले रहे हैं यहाँ पर, तो ब्रेथ मतलब यहाँ से यहाँ तक, तो टोटल अंदर जो स्मॉल बी की वैल्यू दी थी 65, 65 में 6 ऐड कर दो तो 65 आपको स्मॉल बी दिया था, दोनों तरफ 3 और 3 को ऐड कर दो तो ये आ जाएगा 3 plus 3 is 6, 6 plus 5 is 11, 71 metre. Clear है? तो देखो length of the path and breadth of the path, तो area of, area of path including, including garden, including garden in centre, ठीक है, हम पूरा पता कर रहे हैं इंक्लूडिंग गार्डन इन सेंटर, ठीक है। तो ये पूरा एरिया क्या होगा, मतलब पूरा एरिया मतलब अगर मैं यहाँ पे नाम दे दूं ए बी सी डी, तो हम पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकाल रहे हैं। पूरे रेक्टेंगल का जो एरिया आएगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ब्रैकेट में ए बी सी डी का, ये आएगा लेंथ इनटू ब्रेथ, तो लेंथ मतलब capital L multiplied with capital B, ठीक है, और ये हमारा आएगा 131 को हमने मल्टीप्लाई किया 71 के साथ, तो ये हमारा कितना आएगा, तो 131 क्रॉस 7, 1 टाइम्स इज 7 और 7 3 टाइम्स इज 21, 2 कैरी और ये 9, तो ये आ जाएगा 1 10 10 का 0 कैरी 1 9 3 0 1, तो ये आ जाएगा 9301 मीटर स्क्वायर। ये टोटल एरिया आया ए बी सी डी का। इसमें से अगर मैं गार्डन बाहर निकाल दूं, गार्डन का एरिया बाहर निकाल दूं, तो ब्लू पेन का यूज कर लेता हूं मैं। देखिएगा एरिया ऑफ गार्डन, सिर्फ गार्डन का एरिया देखिएगा जो अंदर ब्लू लाइन के साथ आपको दिख रहा है, ठीक है। Small L multiplied with small B, और ये आ जाएगा स्मॉल एल की वैल्यू 125 मल्टीप्लाइड विद 65, लेंथ इनटू ब्रेथ।
ठीक है, तो 125 मल्टीप्लाई होगा 65 के साथ, देखिएगा 125 मल्टीप्लाई होगा 65 के साथ, 5 into five is twenty five, two five into two is ten, eleven twelve, twelve का two carry one, six twenty five cross six into five is thirty, तो ये आया three, six into two is eighteen, ठीक, sorry six into two is twelve और प्लस थ्री इज फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव कैरी वन और ये आएगा सेवन फिफ्टी, तो ये आया पाँच दो ग्यारह एट वन टू फाइव, तो यहाँ पे ये आ जाएगा eight one two five metre square. ठीक है, ये आया area of the garden eight one two five metre square, मतलब सेंटर में ये जो गार्डन है इसका एरिया भी आपको मिल गया। आपको पता करना था एरिया ऑफ द पाथ, तो एरिया ऑफ द पाथ आप कैसे निकालेंगे, तो area of path is equals to इस एरिया में से ये एरिया माइनस कर दो, मतलब 9301 में से मैं माइनस कर दूंगा 8125 को, तो 8125 को आप माइनस कर दीजिए, सिंपल है। 11 में से 5 गए तो बचा 6, तो 11 में से 5 गए बचा 6, ठीक है। 9 में से 2 गए तो ये बचा 7, और 3 ने कैरी हुआ मतलब 2, 2 में से 1 गया 1, ठीक है, और 9 में से 8 गया तो 1, 1176 मीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर है। Find the area of the path, path का एरिया है 1176 मीटर स्क्वायर, सिंपल, ठीक है। तो ये जो मैंने डॉटेड लाइन था इसका एरिया निकाला 1176 मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 23 हो गया हमारा सॉल्व, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, a veranda 1.25 metre wide is constructed all along the outside a room. एक रूम है, ठीक है, और इस रूम के चारों तरफ मैंने वरांडा बनाया। वरांडा आपको नोन है, आपके घर के चारों तरफ खाली स्पेसिंग, ठीक है, ये खाली स्पेसिंग के बारे में बात हो रही है। अब कितना वाइड है, तो 1.25 मीटर वाइड है, मतलब सारे तरफ से ये 1.25 मीटर वाइड है, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटर में आपका घर है, ठीक है, इसकी वाइडनेस दी है। चलिए दो मिनट होल्ड करिएगा, हम बोर्ड क्लियर करके दोबारा बना लेते हैं। ये आपका वरांडा, वरांडा के घर में सेंटर में घर मान लीजिए, और चारों तरफ की स्पेसिंग दी है, यहाँ से यहाँ तक का वाइडनेस, यहाँ का यहाँ तक का वाइड, और यहाँ से यहाँ तक का वाइड। ये जो विड्थ दी है, ये वरांडा दिया है 1.25 मीटर, तो 1.25 मीटर वाइड दिया है, यहाँ से भी यहाँ से भी, आगे क्या बोला है, and all along the outside the room 5.5 metre long and 4 metre wide, मतलब ये रेक्टेंगल है 5.5 मीटर लॉन्ग, ठीक है, यहां से यहां तक ये दिया है, और यहां से यहां तक ये दिया है 4 मीटर, यहां से यहां तक दिया है ये 4 मीटर, तो लेंथ एंड ब्रेथ दी है। Wide, find the area of the veranda. आप सिर्फ वरांडा का एरिया बताइए क्या होगा। तो एक काम करिएगा, अच्छा नहीं, 2 मिनट होल्ड करिए, यहाँ पे एक हमसे गलती हुई है। गलती क्या हुई है मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये जो दिया है 5.5 मीटर, ये एक्चुअल में वेरांडा नहीं दिया है, ये लेंथ ऑफ ब्रेथ दी है हमें रूम की। तो अब veranda 1.25 metre wide is constructed all along the outside the room, room की लेंथ और विड्थ दी है, तो रूम की लेंथ और विड्थ दी है, मतलब ये अंदर लिखेंगे हम 5.5 मीटर, ये आपको एल दिया है, और आपको ब्रेथ जो दी है वो आपको इन्होंने दी है 4 मीटर की, तो ये दिया है आपको। क्लियर है? चलिए अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम एरिया ऑफ रूम कैलकुलेट करते हैं। तो एरिया ऑफ रूम ये हमारी आएगी लेंथ इंटू ब्रेथ, मतलब 5.5 मल्टीप्लाइड विथ 4, तो ये आएगा 4 into five is twenty, zero two carry, 4 into five is twenty, twenty two, ठीक है, 22.0 मीटर स्क्वायर। ये मेरा एरिया आया, किसका, एरिया ऑफ रूम आया। रूम जो है वो 22 मीटर स्क्वायर का रूम है। तो वरांडा कितना एरिया में है, इसका मतलब एरिया, इसका मतलब मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले तो लेंथ विथ वरांडा कैलकुलेट करना है, लेंथ ऑफ वरांडा, ठीक है। तो वरांडा की लेंथ क्या है, V E R A N D H, D A H, तो लेंथ ऑफ वरांडा, ठीक है, ये हमें दिया है 5.5 प्लस 1.25, तो 5.5 प्लस इस साइड का 1.25 और इस साइड का 1.25, क्लियर है। इनको ऐड कर दीजिए, तो ये ऐड करने पे आ रहा है पाँच प्लस पाँच दस, दस का जीरो कैरी वन, पाँच और पाँच दस, दस का जीरो कैरी वन, छः सात आठ, एट पॉइंट जीरो मीटर, ये टोटल लेंथ आ रही है यहां से यहां तक की, ठीक है। और इसकी ब्रेथ कितनी आ रही है, तो four plus one point two five, four plus one point two five and plus one point two five, तो दो और ये दस, दस का zero carry one, one, two point five plus four, तो टू पॉइंट फाइव प्लस फोर का मतलब है सिक्स पॉइंट फाइव, तो ये टोटल आएगा सिक्स पॉइंट फाइव मीटर। ये यहां से यहां तक का टोटल ब्रेथ आ गया, ठीक है। तो लेंथ ऑफ वेरांडा ये आ रहा है 8 मीटर का, और यहाँ पे विड्थ, तो विड्थ ऑफ वरांडा, और ये विड्थ आ रही है हमारी कितनी, तो ये आ रही है 6.5 मीटर। अगर मैं टोटल एरिया निकालूं विथ वरांडा, तो एरिया ऑफ प्लॉट अगर मैं निकालूं, area of veranda with, with what, with house, ठीक है, तो कंप्लीट प्लॉट का अगर हम निकालें तो ये आएगा 8 मल्टीप्लाइड विथ 6.5, तो 8 इंटू 5 इज 40, 0 और 4 कैरी, 8 इंटू 6 इज 48, 48 प्लस 4 तो 52, तो ये आ जाएगा 52 मीटर, 52 मीटर स्क्वायर। देखिएगा अभी क्या है, हमें सिर्फ वेरांडा का एरिया निकालना है, हमें सिर्फ शेडेड पोर्शन का एरिया अगर मैं निकालूं, ये है इसका शेडेड पोर्शन, अगर मैं डॉट्स कर देता हूं, ठीक है, तो ये अगर इसका एरिया निकालना है तो टोटल प्लॉट के एरिया में से आप माइनस कर दीजिए। Therefore area of only veranda, only veranda ये आएगा हमारा 52 माइनस 22, तो 52 minus 22 which is equals to 30 meter square. Clear है? तो 30 मीटर स्क्वायर ये एरिया ऑफ वेरांडा आ जाएगा। The cost of cementing the floor of the veranda at the rate of 25 per square metre. अब फ्लोरिंग का रेट भी देखिएगा तो हमें एक मीटर स्क्वायर का, मैं ब्लैंक शीट ले लेता हूं यहाँ पे, दो मिनट होल्ड करिए। चलिए यहाँ पे देखिएगा, हमने ब्लैंक शीट लेके हम कॉस्ट निकालते हैं। Now cost is, cost is rupees twenty five, rupees twenty five for 1 metre square. 1 metre square का कॉस्ट ये है। तो टोटल अगर वेरेंडा का फ्लोर का हमें फ्लोरिंग करवानी है तो वो है 30, देयरफॉर 30 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट आएगी 25 इंटू 30 और ये आ जाएगा 0, 3 इंटू 5 इज 15, 15 का 5 कैरी 1, 3 इंटू 2 इज 6 एंड 7, तो ये आ जाएगा 750 रुपीज़। अगर मुझे फ्लोरिंग करवानी है, मतलब सीमेंट करवाना है फ्लोर के ऊपर, तो उसका एरिया मैंने कैलकुलेट कर लिया था, पीछे वेरांडा का एरिया 30 मीटर स्क्वायर था, उसका कॉस्ट आएगा 25 मल्टीप्लाई कर दो, सिंपल। तो यहाँ पे सेकंड पार्ट कर लिया, पीछे हमने फर्स्ट पार्ट सॉल्व किया था। इस प्रकार से आपको 24 क्वेश्चन पूरे सॉल्व आपने यहाँ तक कर लिए हैं। मूव करते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है। इसमें कह रहा है a rectangular field has dimension of 25 metre by 16.4 metre. तो देखो एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, ये रही रेक्टेंगुलर फील्ड, ठीक है, और इस रेक्टेंगुलर फील्ड का डायमेंशन आपको दिया हुआ है, दैट मीन्स आपको लेंथ दी हुई है और लेंथ आपको दी है इसने 25 मीटर। चलिए, और आपको ब्रेथ दी है 16.4 मीटर, तो ये ब्रेथ दी है 16.4 मीटर।
अब ये कह रहा है two path run parallel to the sides of the rectangle through the centre of the field. ये बड़े काम की लाइन है। देखो रास्ते कितने हैं, कितने पाथ बने हैं, सिर्फ दो ही पाथ बने हैं, ठीक है। और कहाँ बने हैं, ये फील्ड के सेंटर में बने हैं। तो फील्ड के सेंटर में बने हैं, क्या मैं ऐसा बोल दूं कि एक पाथ तो ये होगा आपका, ठीक है, यहाँ पे एक पाथ आपका ये होगा, सेंटर में से ये पाथ निकला, ठीक है, एक रास्ता जाने के लिए ऐसे निकल गया, और इसी में से एक पाथ ये निकल गया, तो टू पाथ बने सेंटर में से, तो इस तरीके से ये बन गया। अब ये कह रहा है through the centre of the field the width of the longer path, जो लंबा वाला पाथ है उसका जो विड्थ है वो 1.7 मीटर है। तो ये जो लंबा पाथ है, ये लंबा पाथ है, लॉन्गर पाथ है, इसका विड्थ जो है ये 1.7 मीटर है, ठीक है। And that of the shorter path is 2 metre, और जो शॉर्टर पाथ है, जो छोटा रास्ता है, उसका 2 मीटर है। 2 मीटर है मतलब थोड़ा सा मोटा है इससे, ठीक है। तो ये वाला जो रास्ता है ये 2 मीटर का है। चलिए ठीक है, और क्या बोला है, तो इसमें आगे बोला है find the area of the path. आप बताइए पाथ का एरिया कितना होगा। तो एक काम करते हैं, लॉन्गर पाथ की अगर मैं सिर्फ बात करूं, ठीक है, लॉन्गर पाथ मतलब ये जो हॉरिजॉन्टल पाथ है ये लॉन्गर पाथ है। तो मैं ऐसा बोलता हूं कि path length of the path, length length of the longer path, of the longer path, जो लेंथ है लॉन्गर पाथ की, ठीक है, लॉन्गर पाथ ये है, इसकी लेंथ कितनी है, तो ये है 25 मीटर, ठीक है, तो 25 मीटर की ये लॉन्गर पाथ की लेंथ है। और इसकी जो ब्रेड्थ है, तो इसकी जो ब्रेड्थ है, breadth of the longer path, longer path की मोटाई या विड्थ की अगर मैं बात करूं तो ये हमें दी है 1.7 metre. Therefore area of, area of longer path, longer path का जो एरिया है ये हमारा हो जाएगा 25 मल्टीप्लाइड विथ 1.7। क्लियर है? तो 25 को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं 17 से तो ये हो जाएगा 7 into five is thirty five, three ऊपर, 7 into two is fourteen, fourteen plus three तो 15 16 17, cross 1 into five is five, 1 into two is two, तो ये 5, 7 प्लस 5 तो 10 11 12, 12 का 2 कैरी 1, 3 और 4, 425, तो ये आ जाएगा आपका 425, 42.5। क्लियर है? 42.5 मीटर स्क्वायर।
तो ये कौन सी पाथ आई है, ये हमारी पाथ आई है सिर्फ ये लंबी वाली पाथ, लेकिन हमें दोनों पाथ का एरिया बताना है। इस पाथ की अगर मैं बात करूं तो इस पाथ का जो इतना एरिया है ये एरिया ऑलरेडी कंसीडर हो चुका है, ठीक है, इतना हम एरिया ऑलरेडी लॉन्गर पाथ में ले चुके हैं, तो हमें सिर्फ ये एरिया प्लस ये एरिया करना है। इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं कि नाउ एरिया ऑफ या now length of shorter path, length of shorter path या स्मॉलेस्ट पाथ, जो छोटा पाथ है उसका जो लेंथ है ये है हमारा कितना, तो छोटे, छोटा पाथ का जो लेंथ है वो है टू मीटर, ठीक है, और इसका जो ब्रेथ है, जो मोटाई है, ठीक है, ब्रेथ कितना है, तो ब्रेथ आप देखिए टोटल मैं अगर बोलूं ये है 16.4, ये है रेक्टेंगल टोटल, तो 16.4, तो इसका जो ब्रेथ है, ब्रेथ ऑफ स्मॉलेस्ट पाथ, ये हमारा आ जाएगा कितना, 16.4 मीटर। लेकिन इसका एरिया निकालने में, इसका एरिया जब मैं निकालूंगा तो 2 मीटर बाय 16.4 मीटर करूंगा, लेकिन उसमें ये एरिया मुझे माइनस करके निकालना है। तो इस एरिया को माइनस करके निकालने के लिए मैं क्या करूंगा ये भी देखना। Therefore area of, area of smallest path, area of smallest path is equals to sixteen two multiplied with 16.4, और ये आ जाएगा two into four is eight, two into six is twelve, twelve का two carry one, thirty two point eight metre square, ठीक है। तो ये आ जाएगा 32.8 मीटर स्क्वायर, लेकिन इसमें ये एरिया जो है ये माइनस करना है, तो area already included, area already included in longer path, longer path में एक एरिया ऑलरेडी इंक्लूड किया था, वो कितने बाय कितने का एरिया था, वो था दो बाय वन पॉइंट सेवन का, तो टू मल्टीप्लाइड विथ 1.7 आपको माइनस करना पड़ेगा। तो two into seven is fourteen, fourteen का four carry one, three point four metre square का एरिया ऑलरेडी लंबे वाले पाथ में एक बार ले चुका हूं, तो छोटे पाथ में से उस एरिया को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पे ये आएगा area of path, area of path is equals to longer area जो था 42.5 प्लस इसमें अगर मैं 32.8 कर दूं और इस 32.8 में से अगर मैं माइनस कर दूं कितना, 3.4, तो ये आ जाएगा टोटल एरिया। ठीक है, किसका एरिया, वो एरिया जो पाथ अपने अंदर लेके बैठा हुआ है, मतलब वो एरिया जो पाथ ने कवर किया है। लॉन्गर एरिया पूरा आएगा, शॉर्टर एरिया में मैं 3.4 को हटा दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा, कितना आएगा, 0.5 0.8 कितना होता है यहाँ, तो इन दोनों को माइनस कर दो तो ये होता है 42.5 प्लस आठ में से चार गए चार पॉइंट बारह में से तीन गए तो बारह गया, ग्यारह गया, दस गया, नौ, तो ये आएगा उनतीस पॉइंट फोर और ये आएगा पॉइंट नाइन। ठीक है, नौ दस ग्यारह, ग्यारह का एक कैरी वन, पाँच छः सात, इकहत्तर पॉइंट नाइन मीटर स्क्वायर। ये है टोटल एरिया जो ये पाथ अपने अंदर कवर कर रहा है। क्लियर है, हमने ये सिर्फ ए पार्ट किया है अभी, इसका बी पार्ट अभी बचा है। The area of the remaining portion of the field, वो एरिया बताइए जो रिमेनिंग पोर्शन है, मतलब ये वाला जो एरिया है, अगर मैं पाथ हटा दूं तो ये वाला एरिया कितना बचेगा। तो इसके लिए हम एक काम करते हैं, ब्लैंक शीट ले लेते हैं। ब्लैंक शीट ये हमने ले ली है। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे एरिया ऑफ पूरा, मैं किसका एरिया देख रहा हूँ, पूरे रेक्टेंगुलर फील्ड का एरिया कितना है, तो हमने अभी तक निकाला नहीं था। एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर फील्ड निकाल लेते हैं। Area of rectangular field, area of rectangular field is equals to कितना है पूरे रेक्टेंगल का एरिया, तो ये है हमारे पास 25 into sixteen point four, 25 into sixteen point four, 25 multiplied with 16.4। ठीक है, ये टोटल एरिया था। तो 16.4 मतलब 164 में हम 25 को मल्टीप्लाई कर देंगे। 5 into four is twenty, five into six is thirty और 30 plus two is thirty two, five into one is five और plus three is eight, cross two into four is eight, two into six is twelve, twelve का टू कैरी वन और ये थ्री, तो शून्य दस, दस का जीरो कैरी वन, नौ दस ग्यारह और ये फोर वन डबल जीरो, तो यहाँ आएगा फोर वन डबल जीरो, मतलब 410 मीटर स्क्वायर हमारा जवाब आएगा। ठीक है, ये आंसर नहीं आया अभी सेकंड का, आंसर आया पूरे रेक्टेंगुलर फील्ड का एरिया। तो area remaining portion, area of remaining portion अब हम देंगे, एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन हमारा जवाब आएगा इज इक्वल्स टू 410 में से मैं माइनस कर देता हूं, 410 में से मैं कितना माइनस कर दूं, तो इधर देखिएगा 410 में से हम माइनस कर देंगे आ, ये वाला area, area of the path, ये वाला एरिया, तो ये है 71.9 को हम माइनस कर देंगे। अगर हम ये माइनस करते हैं तो देखिएगा इधर 410 में से 71.9 को हमें माइनस करना है, तो 10 में से 9 गए 1, 9 में से 1 गया 8, 1 गया खत्म, फिर शून्य मतलब 10 में से 7 गए 3 और 4 ने कैरी दिया होगा 3, तो 338.1, 338.1 मीटर स्क्वायर, ये आपका एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन आया। कौन सा है रिमेनिंग पोर्शन? ये जो मैंने लाइंस खींची हैं। क्लियर है? पाथ को अगर हटा देंगे तो फील्ड में से जब पाथ का एरिया हटा दिया तो कितना रिमेनिंग पोर्शन बच रहा है वो आपको बताना था। क्लियर है? बोर्ड कर देते हैं क्लियर। दोनों पार्ट यहाँ पे आपके हो गए सॉल्व। ठीक है, अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। ये बोल रहा है a path 1 metre wide is build along the border inside a square garden of side 30 metre. एक स्क्वायर गार्डन है, स्क्वायर गार्डन मतलब ऐसा गार्डन जिसके चारों साइड्स इक्वल है, ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड, एक स्क्वायर गार्डन है। ये कह रहा है एक पाथ है जो कि 1 मीटर वाइड है, उसको बनाया गया अलोंग द बॉर्डर, बॉर्डर के along inside a garden, garden के अंदर बनाया गया है, तो गार्डन के अंदर बनाया गया है। हम ऐसा करते हैं कि ये हमने पाथ बनाया और ये वाइड कितना है, 1 मीटर, ठीक है, यहां से भी और यहां से भी, मतलब चारों तरफ से वाइड है ये, यहां से भी और यहां से भी। वाइड मतलब इसकी मोटाई है, इसकी चौड़ाई है, 1 मीटर चौड़ा है, ठीक है। और जो गार्डन के साइड थे वो सब 30 मीटर के थे, तो ये 30 मीटर था, ये भी 30 मीटर था, ये भी 30 मीटर था, ये भी 30 मीटर था, ठीक है। आगे देखिएगा, the area of the path, आप बताइए पाथ का एरिया कितना है, ठीक है। The cost of planting the grass in the remaining portion of the garden at the rate of, अब बचे हुए पोर्शन में अगर इसमें तुम्हें ग्रास लगानी है तो क्या खर्चा आएगा वो बताना है। तो यहाँ पे समझना, देखो फर्स्ट पार्ट को करने के लिए क्या मैं एरिया ऑफ गार्डन को कैलकुलेट कर सकता हूँ, और एरिया ऑफ गार्डन कैलकुलेट करने के लिए मैं साइड के साथ साइड मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो यहाँ पर 30 मल्टीप्लाई हो जाएगा 30 के साथ और ये आ जाएगा 900 मीटर स्क्वायर। पूरे गार्डन का जो एरिया है वो है 900 मीटर स्क्वायर, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अब ध्यान देना, मुझे इसके अंदर ग्रास लगानी है इस पोर्शन में, तो मैंने कितनी जगह छोड़ दी, मैंने एक एक मीटर चारों तरफ से छोड़ दिया। तो जो अंदर ग्रास लगाने वाला पोर्शन है उसकी लेंथ बताओ कितनी होगी। तो length of, length of grass portion ग्रास पोर्शन की जो लेंथ है, अब ग्रास पोर्शन कहाँ से कहाँ तक है, तो आप देखेंगे वो यहाँ से यहाँ तक है, ये पूरा ग्रास पोर्शन है, ठीक है। और 30 मीटर जो था ये टोटल लेंथ थी, तो उसमें से अगर 1 और 1 हटा देंगे तो 2 हटा दिया, 30 में से अगर 2 गया तो इसका मतलब यहाँ बचेगा 28 मीटर, तो ये आ जाएगी लेंथ 28 मीटर, ठीक है। ऐसे ही ब्रेथ क्या आएगी, तो ब्रेथ ऑफ ग्रास, तो ब्रेथ ऑफ ग्रास पोर्शन ये हमारी आ जाएगी अगेन 28 मीटर, ठीक है। तो 28 मीटर अगेन आएगी, मतलब यहाँ से यहाँ तक का। तो ये 30 पोर्शन हटा दो, 30 मीटर, ये सिर्फ जो ग्रास पोर्शन की विड्थ है, ये वाली जो ब्रेथ है वो 28, ये 28। तो इसका मतलब एरिया क्या होगा, एरिया ऑफ ग्रास पोर्शन, जहाँ पे आपको ग्रास लगानी है उस पोर्शन का एरिया क्या होगा, तो वो होगा 28 मल्टीप्लाइड विथ 28, और ये आंसर मीटर स्क्वायर में आएगा। तो 28 से 28 मल्टीप्लाई करो, कितना जवाब आता है, तो आप कहेंगे सर ये 64 और 8 इंटू टू is 16, 16 plus 6 sir ये होता है 22 क्रॉस 2 इंटू 8 16, 16 का 6 कैरी 1 5, यही होगा। तो ये आ जाएगा 6 7 8 और 7, तो 784 मीटर स्क्वायर आएगा। देखिए 784 मीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, तो हमें निकालना था area of path. Area of path निकालने के लिए फर्स्ट क्वेश्चन में जो हमसे पूछा था, एरिया ऑफ पाथ निकालने के लिए क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, पूरे एरिया ऑफ फील्ड को में से माइनस कर दो। किसको माइनस कर दो, पूरी जो जमीन का टुकड़ा था, गार्डन जो था, उसमें से आप माइनस कर दो। एरिया ऑफ गार्डन में से, फील्ड लिखा है यहाँ पे, गार्डन आना चाहिए था। एरिया ऑफ गार्डन में से आप माइनस कर दीजिए एरिया ऑफ ग्रास पोर्शन को, एरिया ऑफ ग्रास पोर्शन को। तो इससे फायदा क्या मिलेगा, इससे फायदा ये मिलेगा कि ये जो आपने चलने के लिए रास्ता बनाया होगा ना, इसका एरिया पता चल जाएगा। तो एरिया ऑफ पाथ निकल के आएगा। एरिया ऑफ गार्डन कितना है, एरिया ऑफ गार्डन है 900, और 900 में से आप माइनस कर दीजिए 784 को। क्लियर है? तो ये देखिए 10 में से 4 गए 6, 9 में से 8 गया 1, 8 में से 7 गया 1, 116 मीटर स्क्वायर। ये आपका आ गया area of path. First part solve, ये फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। मूव करते हैं सेकंड पार्ट की तरफ। सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, the cost of planting grass in the remaining portion of the garden at the rate of 2.40 per square metre. ठीक है, अब देखो किसी माली को हमने बुलाया, वो एक मीटर स्क्वायर में ग्रास लगाने का जो खर्चा ले रहा था वो 2.40 रुपीज ले रहा है।
2.40। इसका मतलब इतने एरिया में लगाने का कितना पैसा, 116, देयरफॉर 116 मीटर स्क्वायर का खर्चा आएगा 116 इंटू 2.40। दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो 116 जब मल्टीप्लाई होगा 24 के साथ तो 4 into six is 24, 6 4 cross 2 into six is 12, 12 का 2 कैरी 1, 3, 2 1 टाइम्स इज 2, तो ये आएगा 4 6 है ना 7 8 4 3 3 6 7 और 2, तो ये आंसर हमारा आ रहा है 2784, ठीक है। और डेसिमल के बाद दो डेसिमल प्लेसेस थी, तो एक्चुअली एक जीरो भी हमने छोड़ दिया था, दो डेसिमल प्लेसेस थी, ये खर्चा आएगा कितना, रुपीस 278.40 पैसा। ये आपका आंसर है। क्लियर है? बोर्ड यहाँ पे कर लेते हैं क्लियर, यहाँ पे भी कर लेते हैं बोर्ड को क्लियर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्या बोल रहा है इसको देखो। A 115 meter long and 64 meter broad lawn has two crossroads at right angles. अच्छा देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक लॉन है, ठीक है। अब लॉन है मतलब यहाँ पे उसकी लेंथ दी है, उसकी ब्रेथ दी है, तो देखो लेंथ बोली है 115 मीटर लॉन्ग, ठीक है, और इसका जो ब्रॉडनेस बोली है वो बोली है 64 मीटर ब्रॉड। इसमें दो क्रॉस रोड्स हैं, क्रॉस रोड मतलब दो ऐसी रोड हैं जो एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं एट राइट एंगल्स, और जब एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं तो ये सेंटर में बना रही हैं राइट एंगल, ठीक है। वन टू मीटर वाइड, तो एक रोड तो ऐसी है जो कि दो मीटर वाइड है, ठीक है, और ये कैसे दौड़ रही है, two metre wide running parallel to its length, वो लेंथ के पैरेलल में दो मीटर वाइड। तो यहाँ पे मैं ब्लू पेन का यूज कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे देखना ये एक रोड है और ये भी एक रोड है, ठीक है, और ये टू मीटर वाइड है, ठीक है, ऐसा इन्होंने बोला है। और एक रोड है जो कि ब्रेथ के पैरेलल में, ये ब्रेथ है इसके पैरेलल में, ठीक है, तो running parallel to its breadth. Find the cost, और इसकी विड्थ है 2.5 मीटर, तो इसकी विड्थ है 2.5 मीटर। चलिए बहुत बढ़िया। आगे क्या बोला है, find the cost of gravelling the road at rupees 4.60 per square metre. अगर कोई बंदा रोड बनाने का खर्चा, मतलब गिट्टी डालने का, लेवल करने का, रोड बनाने का खर्चा, हर एक मीटर स्क्वायर का खर्चा अगर कोई चार रुपये साठ पैसा ले रहा है, तो आप बताइए टोटल खर्चा क्या आएगा।
तो भाई एरिया के हिसाब से पैसा लग रहा है, तो कुल मिला के मुझे एरिया कैलकुलेट करना है कि दोनों क्रॉस रोड का मिला के एरिया कितना है। आपको बात समझ आ रही है? तो दोनों रोड्स को मिला के, क्रॉस रोड्स को मिला के एरिया कितना है, इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम यहाँ पे नाम दे देते हैं इस रेक्टेंगल को, इस लॉन को ए बी सी डी, ठीक है। और road parallel to the length, अगर मैं ऐसा बोलूं तो length of, length of road, ठीक है, parallel, parallel to length of lawn, length of lawn, इस चीज की लेंथ है जो कि लेंथ के पैरेलल में है, तो वो है 115 मीटर, ठीक है। फिर हम आगे बोलेंगे ब्रेड्थ, तो यहां पे वर्ड आएगा breadth of road parallel to, parallel to length, uh, parallel to breadth of lawn, breadth of lawn. तो ये है हमारा कितना, तो ब्रेड्थ ऑफ लॉन है 2 मीटर, तो ये है 2 मीटर, तो 115 मीटर वहां और 2 मीटर यहाँ, ठीक है। तो इसका मतलब इस रोड का एरिया कितना है, तो therefore area of road parallel to, parallel to lawn, ठीक है, यहाँ area of road parallel to length of lawn, parallel to length of lawn. चलिए, और यहाँ पे word parallel to length of lawn आएगा, ठीक है। उस रोड की बात हो रही है, उस रोड की ब्रेथ की बात हो रही है जो रोड पैरेलल है लेंथ के, ऐसा स्टेटमेंट में बोला है, इसलिए मुझे ऐसे ही शब्दों का यूज करना पड़ेगा। तो इस रोड का एरिया, मतलब इस रोड का एरिया, तो ये आ जाएगा हमारा 2 मल्टीप्लाइड विथ 115, और ये आएगा 2 इंटू फाइव इज टेन, टेन का जीरो कैरी 1, तो ये आ जाएगा 2 1 टाइम्स 2 एंड 3 एंड 2 1 टाइम्स 2, तो ये आ जाएगा 230, 2 5 टाइम्स 10, 10 का 0 कैरी 1, 2 1 times 2 plus 1 is 3, 2 1 times is 2, 230 metre square. Clear है ये चीज? तो 230 मीटर स्क्वायर ये इस रोड का एरिया आया। अब इस रोड का एरिया क्या है, तो इसको देखिएगा, यहां पे हम बोलेंगे now, now comma, red pen का मैं यूज कर लेता हूं सो that चीजें अलग से दिखे। Now length of road parallel to, यहां पे हम बोल देते हैं parallel to breadth of lawn, या हाँ ब्रेड्थ ऑफ लॉन, तो ब्रेड्थ ऑफ लॉन इसके पैरेलल में, तो ब्रेड्थ ये है, लॉन का ब्रेड्थ ये है, इसके पैरेलल में ये वाली रोड है, इसकी लेंथ है हमारी 2.5 मीटर, तो ये है हमारी 2.5 मीटर। सिमिलरली हम कहेंगे ब्रेड्थ, ब्रेड्थ ऑफ रोड जो कि पैरेलल है, किसके पैरेलल है, तो parallel to the breadth of lawn, lawn ground जो भी उन्होंने वर्ड दिया है, ठीक है, वो है हमारा 64 मीटर। तो therefore area is equals to area of road, ठीक है, वो रोड का एरिया निकाल रहा हूं जो कि ब्रेड्थ के पैरेलल में है, तो area of road parallel to, parallel to breadth is equals to 64 multiplied with 2.5। तो इसको मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं। देखिए 64 25 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, 5 into four is 20, 5 into six is 30, 30 plus two is 32, cross 2 into four is 8, 2 into six is 12। तो ये आएगा 0, 8 9 10, 10 का 0 कैरी 1, 5 और 6, ये आ जाएगा 1600। तो यहाँ पे ये आ जाएगा 1600 और पॉइंट मतलब 160, तो यहाँ पे एक्चुअल में आएगा 160 मीटर स्क्वायर, ठीक है, एरिया। तो एक हमारा जवाब आया है 230 मीटर स्क्वायर और दूसरा जवाब आया है 160 मीटर स्क्वायर। लेकिन प्रॉब्लम है यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जब आप इसका एरिया कैलकुलेट कर रहे थे तो आपने स्पेस को ऑलरेडी एक बार इंक्लूड कर लिया, इसका जब एरिया निकालोगे तो इस एरिया को अब आप इसमें से माइनस करोगे। देयरफॉर मैं कहूंगा total area of road, total area of road दोनों एरियाज को जब आप ऐड करोगे उसमें से आपको माइनस करना पड़ेगा इतने से एक बार हिस्से को, ठीक है, वन टाइम आपको माइनस करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा 230 प्लस 160 माइनस, माइनस कितना, तो इस पोर्शन का एरिया मतलब 2 मल्टीप्लाइड विद 2.5, तो 2 मल्टीप्लाइड विद 2.5 ये होता है 10, 10 का 0 कैरी 1, 5 मीटर स्क्वायर, 5.0 मीटर स्क्वायर मतलब माइनस कर दीजिए 5 इसमें से, तो ये हो जाएगा 230 प्लस 160, तो ये होगा आपका 390, 390 मतलब 385 आएगा, 385 मीटर स्क्वायर ये आपका आंसर आएगा इस पूरे को सॉल्व करने के बाद। क्लियर है? तो टोटल एरिया रोड का आ गया है, मुझे तो कॉस्ट निकालना, अभी तक हमारा जवाब नहीं आया है, ठीक है। ब्लैंक शीट ले लेते हैं, यहाँ पे चीज समझना। Now कॉस्ट ऑफ ग्रेवलिंग, ठीक है, ग्रेवलिंग मतलब रोड बनाने का जो पूरा एक तरीका होता है उसको हम ग्रेवलिंग वर्ड बोलते हैं, जो यहाँ पे इन्होंने यूज भी किया है ग्रेवलिंग, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट ऑफ ग्रेवलिंग ये हमें 4.60 दिया है, तो 4.60 एक मीटर स्क्वायर के लिए। तो टोटल रोड का जो एरिया है वो है 385 मीटर स्क्वायर, 385 के साथ इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये आपका आ जाएगा 460 अपॉन 100 मल्टीप्लाइड विद 385, 0 से 0 गया, 5 से काट दो, 5 2 टाइम्स 10, 5, 7 टाइम्स 35, बचा 35, अगेन 5 7 टाइम्स 35। क्लियर है? देखिए 2 से ये 46 भी कट रहा है तो ये आपका आंसर आ जाएगा 2 into two four, two into three six, twenty three into seventy seven rupees. ये अमाउंट आया, कितना आया? मल्टीप्लाई कर दो, 77 को 23 को मल्टीप्लाई कर दो, 3 into seven is twenty one, 3 into seven is twenty one plus two is twenty three cross, ठीक है। 2 into seven is fourteen, fourteen का 4 carry 1, 2 into seven is fourteen and 15, तो ये आ जाएगा 1, 3 3 6 और ये 7, 5 6 7 1, 1 डबल सेवन वन, ठीक है। तो अमाउंट कितना लगेगा? One double seven one rupees. Clear है ये चीज? तो अमाउंट आ गया आपके पास। खर्चा कितना लग रहा है इस रोड को ग्रेवलिंग करने का, बनाने का, एक हजार सात सौ इकहत्तर रुपये। क्लियर है? बोर्ड कर दें क्लियर यहाँ पर। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है इसको देखिएगा। A 110 meter by 80 meter rectangular plot has two crossroads. अब ये कह रहा है एक प्लॉट है, तो प्लॉट जो है वो रेक्टेंगुलर है, वर्ड का यूज किया उन्होंने। 110 metre by 80 metre length and breadth हमें दिया हुआ है। हैज टू क्रॉस रोड्स, ऐसी दो रोड्स हैं जो एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं। Each 4 metre wide running through its middle, और वो मिडिल में से निकल रही हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे ब्लू पेन का यूज कर लेते हैं। ये देखिएगा यहाँ पर, चलिए ये एक रोड और ये दूसरी रोड, और ये वाइड कितनी है, तो दोनों रोड जो हैं ये वाइड दी हुई है कितनी, 4 मीटर। तो यहाँ से भी 4 है और यहाँ से भी 4 हमें बोला है, ठीक है। One parallel to the length and other parallel to the breadth. Find the total expense involved in cementing the road at rupees 15 per square meter and laying grass in the remaining part at rupees 1.25 per square meter. तो आप बताइए टोटल एक्सपेंसेस कितने आएंगे अगर मुझे यहाँ पे घास लगवानी है, ठीक है, रिमेनिंग पोर्शन मतलब यहाँ ग्रास लगवानी है और रोड बनवानी है। तो अब टोटल एक्सपेंसेस, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, ज़्यादा मार्क्स में हो सकता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स या कहीं पे आगे चल के आपको एकदम देखने को मिले, इस तरह के सवाल सॉल्व करने आने चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम पूरा एरिया निकाल लेते हैं।
बहुत आसान तरीका, ठीक है। तो मैं ऐसा बोलता हूं कि total area, total area of, total area of plot कितना है, तो टोटल एरिया ऑफ प्लॉट होगा 110 मल्टीप्लाइड विथ 80, तो दो जीरो तो अलग कर दिए हमने, और 8 इंटू इलेवन तो 88 मीटर स्क्वायर। सबसे आसान तरीका, मैंने पूरे प्लॉट का एरिया निकाल लिया। अब इसमें रिमेनिंग पोर्शन जहां घास लगानी है उसका एरिया निकालना है, रोड कितने पोर्शन में उसका एरिया निकालना है। तो इसके लिए अब हम करेंगे length of, length of road parallel to length, parallel to length of, length of, uh, plot, plot की लेंथ के पैरेलल में जो रोड है, इस रोड की लेंथ है 110 मीटर, ठीक है। एंड ब्रेड्थ कितनी है, तो देखिएगा ब्रेड्थ ऑफ रोड कितनी है जो कि पैरेलल है टू लेंथ ऑफ प्लॉट, तो ये आपको दिया है 4 मीटर वाइड, तो 4 मीटर की ब्रेथ और 110 मीटर की लंबाई। इसका एरिया कितना, तो area of road which is parallel to length of the plot is 110 multiplied with 4, ये आ जाएगा 440 मीटर स्क्वायर। क्लियर है ये चीज? तो ये तो आ गया हमारा एरिया ऑफ रोड जो ये वाली है। अब इस रोड का एरिया निकालते हैं जो कि ब्रेथ के पैरेलल में, तो लेंथ क्या है सबसे पहली बात तो length of road parallel to breadth, parallel to breadth of, breadth of किसके ब्रेथ, ब्रेथ ऑफ, प्लॉट, तो इसकी लेंथ है आपकी 4 मीटर, ठीक है। फिर उसके बाद आपको दिया है ब्रेथ, तो breadth of road parallel to, parallel to breadth of plot, breadth of plot, और ये आपको कितना दिया है, तो ये आपको दिया है 80 मीटर। तो एरिया क्या आएगा, therefore area of road parallel to, parallel to breadth of plot is equals to 4 into 80, तो 4 into 80 metre square, 4 into 8 is 32, 320 metre square. ये पूरी रोड का एरिया, ठीक है। लेकिन आप ऑलरेडी जब ये रोड कैलकुलेट कर रहे थे तो आप बीच के हिस्से को एक बार कंसिडर कर चुके हो, दूसरी बार नहीं करना। तो इसका मतलब 4 इंटू फोर सिक्सटीन, ये एक स्क्वायर पीस है, 4 इंटू फोर सिक्सटीन मीटर स्क्वायर आपको इसमें से माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम बोलते हैं total area, Total area of road is equals to ये कितना आएगा? 440 प्लस 320, 440 प्लस 320, इसमें से माइनस करो 16 को, इस वाले पार्ट को। ये है फोर लेंथ फोर ब्रेथ, मतलब एक स्क्वायर पीस लगा है फोर बाय फोर का, तो माइनस सिक्सटीन कर दिया। 440 प्लस 320 कितना होता है? तो ये आपका होगा तीन तीन छः सात, सात चार पाँच छः, सात सौ साठ में से माइनस कर दो सोलह, तो ये आपका आ जाएगा दस में से छः गए चार, पाँच में से एक गया चार, seven double four metre square. ये चीज समझ आ रही है? ये आपका एरिया निकला है सिर्फ रोड का, ठीक है। ले लेते हैं blank sheet. Area of remaining portion, area of grass portion कितना हमारे पास आएगा? तो एरिया ऑफ ग्रास पोर्शन मतलब एरिया ऑफ जो प्लॉट था ना, एरिया ऑफ प्लॉट में से तुम माइनस कर दो एरिया ऑफ रोड को, एरिया ऑफ रोड को। और देखिए एरिया ऑफ प्लॉट हमारा कितना था, टोटल प्लॉट का जो एरिया हमारा निकल के आया था वो हमारा निकला था double eight double zero, double eight double zero, ठीक है। इसमें से माइनस कर दीजिए टोटल एरिया ऑफ रोड, तो ये है सेवन डबल फोर को, सेवन डबल फोर को, तो आपका रिमेनिंग पोर्शन निकल के आएगा। दस में से चार गए छः, नौ में से चार गए पाँच, ठीक है, आठ से कैरी लिया, सात में सात गए शून्य, और ये आठ, eight zero five six metre square remaining portion निकल आया। अब हमें कॉस्ट ऑफ ग्रेवलिंग निकालनी है, cost of gravelling road, gravelling the road, ये कॉस्ट हमें निकालना है। और ये कॉस्ट हमें रोड बनाने वाली कॉस्ट क्या दी है, तो the total expenses involve in cementing the road at rupees fifteen per square metre, तो ये हमें दिया है पंद्रह, पंद्रह मल्टीप्लाइड विद रोड बनाने का खर्चा पंद्रह रुपये एक मीटर स्क्वायर का, तो टोटल एरिया है सेवन डबल फोर, तो हम पंद्रह को मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन डबल फोर से, ठीक है। And the cost of garden, ठीक है, जो हमें गार्डन या ग्रास निकालनी है, तो ग्रास लगाने का area, cost of grass, grass लगाने का कॉस्ट कितना है, तो घास लगाने का कॉस्ट जो है area of grass portion eight zero five six, इसमें आप मल्टीप्लाई कर दीजिए किसको, one point two five पर मीटर स्क्वायर, one point two five, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिंपल है। तो देखिएगा ये कॉस्ट कितनी निकल के आ रही है, तो ये कॉस्ट निकल के आ रही है सेवन डबल फोर में जब पंद्रह मल्टीप्लाई होगा तो five into four is twenty, five into four is twenty plus two is twenty two, seven into five is thirty five, thirty six, thirty seven, cross one into four, one into four, one into seven, शून्य छः दस ग्यारह, ग्यारह का एक कैरी वन, आठ नौ दस ग्यारह, तो ये आ जाएगा आपका triple one triple one six, ठीक है, कहीं पे डेसिमल नहीं था तो ट्रिपल वन सिक्स जीरो मतलब ग्यारह हजार एक सौ साठ रुपये ये वाला कॉस्ट आया, ठीक है। और 8056 को जब आप 125 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये कॉस्ट भी निकाल लीजिए, तो ये कॉस्ट हमारी आएगी 8056 को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं 1.25 के साथ, ठीक है। 5 into six is thirty, five into five is twenty five, plus three is twenty eight और five into eight is forty, cross two into six is twelve, twelve का two carry one, two into five is ten, eleven, eleven का वन कैरी वन और two into eight is sixteen, double cross one into six is six, one into five is five, one into zero is zero, one into eight is eight, तो ये शून्य दस, दस का जीरो कैरी वन, तो ये आएगा सात आठ नौ दस, दस का जीरो कैरी वन, छः सात दस, दस का जीरो कैरी वन, नौ और दस, तो ये खर्चा हमारा आ रहा है one double zero seven zero, दस हजार सत्तर रुपये, क्योंकि डेसिमल के बाद दो जीरो हैं, ठीक है, तो डेसिमल के बाद दो प्लेसेस हैं, तो वो हमने कर दिया, तो दस हजार सत्तर रुपये का खर्चा ये आ रहा है। आपसे टोटल एक्सपेंस पूछा गया था, तो टोटल एक्सपेंस निकाला है, कई बच्चे यहीं छोड़ देते हैं। टोटल एक्सपेंस आएगा one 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 six zero added with दस जीरो सत्तर, ठीक है, तो ये आएगा दस हजार सत्तर और ये ग्यारह हजार एक सौ साठ, इसको ऐड कर दो तो छः छः बारह और तेरह, जीरो तेरह का तीन कैरी वन दो एक दो, इक्कीस हजार दो सौ तीस रुपये का टोटल खर्चा आपको मिल जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको ये चीज़ सॉल्व करनी थी। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, और यहाँ पे भी आ जाइए, बोर्ड को कर लीजिए क्लियर। क्वेश्चन नंबर 28 भी हो गया हमारा सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर 29, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, क्या कह रहा है? The length and the breadth of the park are in the ratio of two is to one. The length and the breadth, तो आपको रेशियो दिया हुआ है, और मैंने बताया था जब भी रेशियो हटाना है तो रेशियो आपको दिया है किसका, लेंथ बाय ब्रेथ का, तो लेंथ बाय ब्रेथ का आपको रेशियो दिया हुआ है, और ये रेशियो दिया आपको टू इज टू वन। जब भी आपको रेशियो का साइन हटाना है तो therefore length will be, length is equals to two x and breadth आ जाएगी आपकी वन एक्स। क्लियर है? एक अननोन क्वांटिटी के साथ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो length two breadth one x, two x one x, unknown quantity जैसे डालोगे तो लेंथ ऑफ ब्रेथ आ जाएगी, ठीक है। एंड इट्स perimeter, तो perimeter आपको नोन है, Perimeter क्या है? तो Perimeter इन्होंने दिया 240 मीटर, ठीक है। तो आप सबसे पहले तो लेंथ और ब्रेथ कैलकुलेट कर सकते हैं। ये लेंथ है, ये ब्रेथ है। लेंथ हमें दी है कितनी, 2x, और ब्रेथ हमें दी है 1x। इसका Perimeter क्या आएगा? तो देयरफॉर Perimeter आ जाएगा इसका 2x plus 1x plus 2x plus 1x, sum of all side is equals to 240। तो 3 4 5 6, तो 6x की वैल्यू आ जाएगी 240। और फाइनली हमारे जो x की वैल्यू है वो x की वैल्यू हमें मिल जाएगी 240 बाय 240 बाय 6। क्लियर है? तो 6 into three is 18, 6 into four is 24, ये आ जाएगा 40। x की वैल्यू आ गई 40 मी 40, x 40 आया, देयरफॉर हमें लेंथ मिल जाएगा। तो लेंथ हमारा हो जाएगा 40 मल्टीप्लाइड विथ कितना था, 2x ना, तो 40 इंटू टू, और ये हमारी वैल्यू आ जाएगी 80 मीटर। और ऐसे ही हमारी ब्रेड्थ आ जाएगी, तो ब्रेड्थ हमारी आ जाएगी 1 मल्टीप्लाइड विथ x मतलब 40, which is equals to 40 metre. तो देखिए आपने लेंथ और ब्रेड्थ निकाल ली। क्वेश्चन में आगे क्या है, a path 2 metre wide runs inside it along its boundary, find the cost of paying the path, paving the path at rupees 3 per square metre. तो अभी क्वेश्चन यहाँ सॉल्व नहीं हुआ, अभी तो आपने लेंथ और ब्रेथ कैलकुलेट किया है। अब इसके अंदर एक पाथ बना हुआ है, पाथ मतलब चलने के लिए रास्ता बना हुआ है, तो ये हमने रास्ता बना दिया। क्लियर है? और ये कितना वाइड है, ये 2 मीटर वाइड है चारों तरफ से, तो यहाँ से भी 2 मीटर है, ठीक है, यहाँ से भी 2 मीटर है, और यहाँ से भी 2 मीटर, यहाँ से भी 2 मीटर। तो हम क्या ऐसा बोल सकते हैं कि एरिया ऑफ, एरिया ऑफ किसका, park, total area of park, area of park मैं बोल रहा हूं सबसे पहले 80 बाय 40, ये टोटल पार्क का एरिया आ जाएगा। तो ये आ जाएगा 4 into eight is thirty two metre square. ठीक है, ये एरिया ऑफ पार्क निकल के आ गया। अभी टोटल एरिया में से जो सेंटर एरिया है, ये जो शेडेड पोर्शन का एरिया है, ये मैं निकाल सकता हूं क्या? तो area of shaded portion, area of shaded portion ये एकदम निकल सकता है अगर मुझे स्मॉल एल और स्मॉल बी पता चल जाए। अब सर स्मॉल एल क्या है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसको मैं स्मॉल एल ले लेता हूँ, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है इसको मैं स्मॉल बी ले लेता हूँ। तो ये आराम से पता चल सकता है स्मॉल एल क्या है। टोटल एल था, टोटल लेंथ थी 80, 80 में से 2 इधर 2 इधर हटा दो, 4 हटा दो, 80 में से 4 गए तो ये हमारा आ जाएगा 80 माइनस 4, तो ये हमारा आ जाएगा 76।
मल्टीप्लाइड विथ 40 में से चार हटा दो, तो 40 क्या था, ये ब्रेड थी, ये टोटल 40 है, 40 में से दो ऊपर हटा दो, दो नीचे हटा दो, चार हटा दो, 40 में से चार हटा तो 36, तो 76 इंटू 36 ये हमारा area of area of shaded portion आ जाएगा। ठीक है, अब हमें करना क्या है, तो हमें देखिएगा पहले तो इसको मल्टीप्लाई करना है। 76 जब 36 से मल्टीप्लाई होगा तो ये आएगा 6 into seven is forty two, forty five cross three into six is eighteen, eighteen का 8 कैरी 1, 21, 22, 6 8 है 9 10 13, 13 का 3 कैरी 1, 5 6 7, 2 7 3 6, तो ये आएगा 2736 मीटर स्क्वायर। ये कौन सा एरिया आया है, ये एरिया आया है आपका अंदर वाला शेडेड पोर्शन का एरिया निकाल लिया। क्यों निकाला, रीजन क्या था, क्योंकि पाथ दो मीटर वाइड था जो अंदर था, along its boundary find the cost of paying the path. Path बनाने का जो खर्चा है वो एरिया के हिसाब से चार्ज किया, तो मुझे पाथ का एरिया निकालना है। Therefore area of path is equals to total garden का जो एरिया, एरिया ऑफ पार्क 3200 में से मैं माइनस कर दूंगा 2736 को, तो ये हमारे पास रिमेनिंग पोर्शन जवाब आएगा। ठीक है, तो रिमेनिंग पाथ एरिया वाइज आएगी। 10 में से 6 गए 4, 9 में से 3 गए 6, 2 में से वैल्यू गई थी तो 1, 11 में से 7 गए तो 11 में से 7 गए, ये आपका बचेगा 4, तो 11 में से 7 गए 4 मीटर स्क्वायर। ये एरिया निकला हमारे पाथ का। खर्चा हमें पता है तीन रुपए लगता है, तो खर्चा अगर तीन रुपए लगता है तो ब्लू पेन का यूज करके यहां कर देता हूं। Therefore cost is equals to cost of paving. Paving का मतलब वो पत्थर पेवल्स लगाते हैं ना, उसको पेविंग बोलते हैं। तो कॉस्ट ऑफ पेविंग क्या है, थ्री मल्टीप्लाई कर दो 464 के साथ, three multiplied with 464 rupees, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो three into four is twelve, twelve का two carry one, three into six is eighteen, nineteen, nineteen का nine carry one, three into four is twelve and thirteen, one three nine two rupees, ये आपका अमाउंट निकल के सामने आ जाएगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 29 कैसे करना था, हो गया सॉल्व। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ। तो लास्ट क्वेश्चन जो इस वीडियो का है वो रहा आपके सामने। क्या बोल रहा है, a painting is painted on a cardboard. एक कार्डबोर्ड है जो कि रेक्टेंगुलर शेप का है, इसकी लेंथ आपको दी है 8 सेंटीमीटर, इसकी ब्रेड्थ आपको दी है 5 सेंटीमीटर। तो a painting is painted on a cardboard wide such that there is a margin of 1.5 centimeter along each of its side. तो इस हिसाब से बनाई गई है ड्राइंग कि अंदर का जो एक मार्जिन रखा जाए, ठीक है, अंदर एक मार्जिन रखा जाए। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो हम फिर से बना देते हैं, ये एक प्रॉपर मार्जिन हम यहाँ दिखा देते हैं। ठीक है, ड्राइंग इस तरह से बनाई गई है कि पूरा सेंटर में ड्राइंग बने, ठीक है, और एक मार्जिन हो, तो ड्राइंग इसके अंदर बनी है। ठीक है, ये ड्राइंग बनी है। तो यहाँ पे जो कार्डबोर्ड है उसकी लेंथ 8 सेंटीमीटर, ब्रेथ 5 सेंटीमीटर है, ड्राइंग अंदर बनी है, मार्जिन कितने का रखा गया है, 1.5 सेंटीमीटर का, 1.5, 1.5, 1.5 and 1.5 centimetre. Find the total area of the margin. Margin का एरिया बताइए, बहुत आसान है। टोटल एरिया ऑफ कार्डबोर्ड पहले तो हम निकाल लेते हैं, तो एरिया ऑफ कार्डबोर्ड देखिएगा, एरिया ऑफ कार्डबोर्ड कितना आएगा, तो ये आएगा 8 को मल्टीप्लाई कर दो 5 से, तो 5 into eight is forty centimetre square. ठीक है, area of drawing, area of drawing और एरिया ऑफ ड्राइंग की जो लेंथ है, ठीक है, ये जो लेंथ है, तो इसमें से आप 3 माइनस कर दो, मतलब 8 में से 1.5 इधर 1.5 इधर, तो 1.5 प्लस 1.5 होता है 3। 3 8 सेंटीमीटर में से अगर मैं हटा दूं तो ये आएगा 5 मल्टीप्लाइड विथ टोटल 5 में से 3 हटा दो तो 2, मैं कहूंगा 10 सेंटीमीटर स्क्वायर में पेंटिंग हुई है। Therefore area of drawing 10 centimetre square, तो एरिया ऑफ मार्जिन निकालने के लिए, एरिया ऑफ मार्जिन निकालने के लिए आप क्या करोगे, आप 40 में से 10 को माइनस कर दोगे, पेंटिंग वाले एरिया को माइनस कर दोगे, तो 30 सेंटीमीटर स्क्वायर का तो सिर्फ मार्जिन का एरिया रखा गया है। तो यही यहाँ पे बोला find the total area of the margin 30 centimetre square. लग छोटा रहा है, मैंने स्टेप्स नहीं लिखी इस कारण, क्योंकि मुझे उम्मीद है यहां तक अब आपको चीजें समझ आ रही होंगी। गिवन आप लिख लेंगे, टू फाइंड आप लिख लेंगे, स्टेप्स आप लिख लेंगे, क्लियर है। तो 20 क्वेश्चंस के बाद में ये वीडियो आपको 30 क्वेश्चंस की मिली। टोटल यहाँ पे इस टॉपिक perimeter and area के 50 क्वेश्चंस को हमने कर दिया है कवर अप। अब ये सारे वीडियोस इजीली अवेलेबल है विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट। आप सिंपल गूगल राजा के पास टाइप करिए Magnet Brains, टाइप करते ही जो इंटरफेस ओपन होगा, लर्निंग एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा class 7 का ऑप्शन। बहुत सारी क्लासेस दिखेंगे आपको वहां पे, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ, क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं class 7 की, क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपकी सारे टीचर्स जो अलग-अलग सब्जेक्ट यहाँ पे कवर अप करके कंप्लीट वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, वो सारी वीडियोस आपको मिलेंगी, चाहे सोशल स्टडीज हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, आपका मैथ्स हो, आपका साइंस हो, आपका कंप्यूटर का सब्जेक्ट हो, सब कंप्लीट सिलेबस आपके सामने। आपको जिस भी टीचर का वीडियो वॉच करना है, आप उन टीचर्स के फोटो के पास में यहाँ पे उन्हीं की फोटो के नीचे वॉच नाउ का बटन होगा, आप जैसे इसको क्लिक करेंगे तो पर्टिकुलर टीचर द्वारा पढ़ाए हुए सारे टॉपिक वो भी प्रॉपर अरेंज्ड में मिल जाएंगे। तो बस इतना आसान है घर बैठे बैठे देखना। अब आप इस पूरी इंफॉर्मेशन को जो मैंने आपको दी है ना, उस पूरी इंफॉर्मेशन को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन जो बताइएगा, ठीक है, और कंटेंट सारा बेस्ट फैकल्टीज के थ्रू ही आप लोगों को डिलीवर हो रहा है। तो पूरी इंफॉर्मेशन पास करते रहिए अपने दोस्तों, अपने रिलेटिव्स को, और जल्दी से वीडियो को दे दीजिए एक लाइक, क्योंकि आपके लाइक से टीचर का मिलता है मोटिवेशन। तो टीचर को बेसिकली मोटिवेट करने के लिए ज़रूरी है लाइक बटन दबाना, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, क्योंकि ये आप ही के फायदेमंद है। जैसे जैसे डेली वीडियोस आ रही हैं पहले आप तक पहुंचे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप पहले कर पाएं, तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए मिलते हैं नए टॉपिक में, नए फिफ्टी क्वेश्चंस में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.